हेलो गाइस, तो इस वाले वीडियो में हम अप्रैल मंथ का फर्स्ट वाला पार्ट कवर करेंगे और ये वीडियो देखने के बाद आप इसकी प्रैक्टिस के लिए इसका Quiz ज़रूर लगा लेना। उस Quiz में आपको आपकी रैंक भी दिखाई देगी आपके परसेंटेज के साथ कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कितने रॉन्ग किए हैं। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो देखने के बाद आप जब टेस्ट लगाओगे तो सारे क्वेश्चन आपसे राइट होने चाहिए। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि अभी किस बैंक ने अपने नए लोगो का अनावरण किया है? सही उत्तर होगा पंजाब नेशनल बैंक ने। अच्छा, आपको पता होगा अभी 10 बैंकों का विलय होकर के 4 बैंक बन रहे हैं। विलय यानी कि मर्ज होकर के 4 बैंक बन रहे हैं और अभी ये मर्जर 1 अप्रैल से लागू भी हो गया है। तो उनमें पंजाब नेशनल बैंक ने यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स के साथ विलय के पहले नया लोगो रिलीज कर दिया है और इस विलय के बाद Punjab national bank state bank of India के बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बन गया है। इसके अलावा याद रखना, इस विलय के बाद, इस मर्जर के बाद अब टोटल कितने पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो गए हैं? 12 हो गए हैं। अब आपको यहां से याद होना चाहिए कि वो कौन-कौन से 10 बैंक है जिनका विलय हुआ है और किस बैंक का किस में विलय हुआ है। मैंने आपको वैसे कई बार बताया है, मैं एक बार फिर आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय हो रहा है पंजाब नेशनल बैंक में। सिंडिकेट बैंक का विलय हुआ केनरा बैंक में, इलाहाबाद बैंक का विलय हुआ इंडियन बैंक में और आंध्रा बैंक का और कॉरपोरेशन बैंक का विलय हुआ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। तो ये आपको याद रखना है। फिर अभी किस राज्य सरकार ने प्रज्ञा मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा झारखंड। तो अभी झारखंड सरकार ने लॉकडाउन के दौरान जो लोग आवश्यक सेवाओं के वितरण में लगे हुए हैं उनको ई पास जारी करने के लिए प्रज्ञा मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो ये ई पास चिकित्सा, बैंकिंग और अन्य जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को जारी किए जाएंगे। झारखंड की बात करेंगे तो कैपिटल रांची है, मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। अच्छा, याद रखना, सेंट्रल कोल फील्ड का हेडक्वार्टर भी आपका रांची में ही है। और कई बार प्रश्न पूछा जाता है कोल कैपिटल ऑफ इंडिया किसको कहते हैं, तो झारखंड के धनबाद को ही कहते हैं। और कुछ समय पहले यानी कि जनवरी में ग्रीन पीस की रिपोर्ट आई थी और उसने बताया था कि सबसे प्रदूषित शहर है कौन सा, झारखंड का झारिया। लेकिन अभी कुछ समय पहले I Q air air visual की जो रिपोर्ट आई थी उसमें सबसे प्रदूषित शहर बताया गया उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद को। तो ये दोनों याद रखना किसके रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं रवि रंजन और जो हमारे ट्राइबल मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, उनका निर्वाचन क्षेत्र, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है झारखंड खूंटी। फिर अभी किस सरकार ने मोबाइल हैंड वॉश सुविधा शुरू की है? तो सही उत्तर होगा आंध्र प्रदेश सरकार ने। तो अभी आंध्र प्रदेश की सरकार ने स्लम एरिया में रहने वाले जो, अ, लोग हैं उनके लिए ये मोबाइल हैंड वॉश सुविधा शुरू की गई है। ये सुविधा उन्हें कोविड नाइन्टीन से बचाने के लिए शुरू की गई है बेसिकली। इसमें क्या होगा, एक पानी का टैंकर होगा जिसे एक वाहन में, एक व्हीकल में फिट कर दिया जाएगा। उसमें से 4 नल निकले हुए होंगे और हर नल के नीचे एक वॉश बेसिन होगा और 2 साबुन के डिस्पेंसर होंगे। तो वो वो लोग जो स्लम्स एरिया में रहते हैं या जो बेघर लोग हैं, उनके बार बार हाथ धोने के लिए ये सुविधा मदद करेगी। फिर अभी किसने क्रिटिक्स चॉइस फ़िल्म अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा रणवीर सिंह ने। तो अभी जो आपके क्रिटिक्स चॉइस फ़िल्म अवार्ड्स हुए, उसका दूसरा संस्करण हुआ, उसमें बेस्ट एक्टर के लिए बेस्ट डायरेक्टर और बेस्ट फ़िल्म, बेस्ट एक्ट्रेस, तो इन सब के अवार्ड की घोषणा की गई। ये जो अवार्ड्स हैं ये आठ भाषाओं में दिए जाते हैं। अगर हम हिंदी भाषा की बात करेंगे तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला रणवीर सिंह को गली बॉय मूवी के लिए। बेस्ट डायरेक्टर की बात करेंगे तो जोया अख्तर को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला गली बॉय मूवी के लिए। बेस्ट फ़िल्म आपकी गली बॉय रही और बेस्ट एक्ट्रेस रही गीतिका विद्या ओहल्यान सोनी मूवी के लिए। एक्चुअली में ये जो अवार्ड शो है ये 14 मार्च को होने वाला था, लेकिन कोविड 19 के कारण इसे रद्द कर दिया गया। तो फिर अभी क्रिटिक्स चॉइस फ़िल्म अवार्ड्स की टीम ने इनके विजेताओं के नाम की ऑनलाइन घोषणा कर दी है। फिर अभी किसने कोरोना स्टडीज सीरीज़ लॉन्च करने की घोषणा की है? तो सही उत्तर होगा एनबीटी, यानी कि नेशनल बुक ट्रस्ट ने। और अभी मार्च के एंड में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि इसने hashtag stay home India with books नाम से एक अभियान भी शुरू किया था, जिसमें क्या था, लॉकडाउन में लोग जो घर पे बैठे हुए हैं वो घर पे बैठे बैठे यहाँ से मुफ़्त में बुक्स को डाउनलोड करें और आराम से पढ़ें। नेशनल बुक ट्रस्ट की बात है तो इसकी स्थापना हुई थी एक अगस्त 1957 को। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष हैं गोविंद प्रसाद शर्मा। अच्छा, एक नया अपॉइंटमेंट मैं आपको इससे रिलेटेड और बताता हूँ जो हमने जनवरी में पढ़ा था। नेशनल बुक ट्रस्ट के डायरेक्टर बने थे कौन? लेफ्टिनेंट कर्नल युवराज मलिक। तो ये नाम भी याद रखना। फिर अभी किस संस्थान ने आपातकालीन निकासी बैग विकसित करने की शुरुआत की है? तो सही उत्तर होगा डीआरडीओ ने। अच्छा, आप लोगों ने आपातकालीन निकासी द्वार इमरजेंसी गेट तो सुना होगा, पर ये क्या है आपातकालीन निकासी बैग? तो देखो, कोरोना वायरस से जो भी व्यक्ति इन्फेक्टेड है उन्हें इमरजेंसी के हालत में ले जाने में या फिर आइसोलेट करने में ये बैग हेल्प करेगा और इसे बना रहा है डीआरडीओ। अच्छा, डीआरडीओ से एक और पॉइंट मैं आपको बताऊँगा। अभी डीआरडीओ ने एक जैविक सूट, जिसे बायो सूट बोलते हैं, वो भी डेवलप किया है ताकि कोरोना पीड़ित रोगियों के इलाज करने में जो मेडिकल स्टाफ लगा हुआ है उनको उनसे संक्रमित होने से बचाया जा सके, उनको सुरक्षा दी जा सके। साथ में डीआरडीओ अभी मास्क वगैरह, वेंटिलेटर, सैनिटाइजर ये सब बना रहा है। डीआरडीओ की बात करेंगे, फुल फॉर्म हो गई defence research and development organisation. New Delhi में हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना कब हुई थी? मैंने आपको याद करवाया है, जब नासा की स्थापना हुई थी, यानी कि 1958 में। एक पॉइंट याद रखो, दोनों याद हो जाएँगे। हेड है इसके जी सतीश रेड्डी और इनको 2019 में मिसाइल सिस्टम अवार्ड भी मिला था। मोटो इसका है strength origin is in science और डीआरडीओ दिवस हम मनाते हैं एक जनवरी को। फिर अभी किस राज्य में मोदी किचन पहल की शुरुआत की गई? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु के कोयम्बटूर में मोदी किचन की स्थापना की गई। तो इस रसोई में हर दिन 500 लोगों के लिए भोजन बनता है और ये 14 अप्रैल 2020 तक चालू रहेगा। एक्चुअली इस मोदी किचन का उद्देश्य है कोविड 19 महामारी के कारण लागू हुए लॉकडाउन के दौरान जरूरतमंदों को खाना मुहैया कराना। तमिलनाडु से याद रखो इसकी कैपिटल है चेन्नई में, चमड़ा अनुसंधान केंद्र आपका चेन्नई में ही है और मुख्यमंत्री हैं एडापड्डी के पलानी स्वामी, गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। और दो मंदिर आपके काफी एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक तो मीनाक्षी मंदिर और एक सबरीमाला मंदिर। सबरीमाला मंदिर आपके केरल में है और मीनाक्षी मंदिर आपके तमिलनाडु में है। याद रखना भारत का पहला संगीत संग्रहालय आपके तमिलनाडु में ही है। अच्छा, तमिलनाडु से एक करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता हूँ। पिछले महीने हमने पढ़ा था तमिलनाडु में कोरोमंडल तट पे जो कामराजार पोर्ट है, जिसे पहले एन्नोर पोर्ट, एन्नोर बंदरगाह के नाम से जाना जाता था, ये भारत का बारहवां मेजर पोर्ट है। तो इसमें क्या हुआ, इसमें अभी भारत सरकार ने अपनी 66.67% की हिस्सेदारी थी उसको 2383 करोड़ रुपए में चेन्नई पोर्ट ट्रस्ट को बेच दिया। फिर अभी भारत पे ने कोविड 19 को कवर करने वाली बीमा की सुविधा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस। और ये जो सुविधा है खास तौर पे दुकानदारों के लिए है जो कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण आर्थिक रूप से सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। अच्छा, अभी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस कुछ समय पहले न्यूज में भी था जब इसने कोरोना पॉजिटिव व्यक्तियों के लिए कोविड 19 प्रोटेक्शन कवर की शुरुआत की थी। बाकी भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे तो इसने डीबीएस बैंक के साथ मिलकर के कोविड 19 को कवर करने के लिए बीमा योजना शुरू की। भारत पे की बात कर लो, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके सीईओ हैं एशनर ग्रोवर। और आईसीआईसीआई लोम्बार्ड की बात करेंगे, हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं भार्गव दास गुप्ता। फिर है किस राज्य में संक्रमित लोगों का पता लगाने के लिए एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन शुरू किया है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों का पता लगाने के लिए एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन शुरू किया है। इसमें क्या होगा, लोगों को उनके घरों के दरवाजे पर कोविड 19 के लक्षणों के बारे में जानकारी दी जाएगी ताकि वो समझ सकें कि इनमें से कोई लक्षण, सिम्टम्स उन पे तो नहीं है। हिमाचल प्रदेश की देखो दो कैपिटल है, समर कैपिटल इसकी शिमला है और विंटर कैपिटल है धर्मशाला। मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। याद रखना प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत 100% एलपीजी कवरेज वाला भारत का पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स भी है, जैसे कि great Himalayan national park, Simbalbara national park, Indar Kila national park और एक पिन वैली नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, और एक और है किंग खीरगंगा नेशनल पार्क। फिर है अभी किस मंत्रालय ने स्ट्रेंडेड इन इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा पर्यटन मंत्रालय ने। तो अभी पर्यटन मंत्रालय ने देश के अलग अलग हिस्सों में फंसे विदेशी पर्यटकों की मदद के लिए stranded in India portal launch किया है। तो इस पोर्टल पे कोविड 19 हेल्पलाइन डेस्क नंबर दिए गए हैं, जिसके माध्यम से जो विदेशी पर्यटक अभी भारत में अटक गए हैं लॉकडाउन के कारण, जहां थे वहीं रुक गए हैं, तो इस पोर्टल पे जाकर के मदद के लिए संपर्क कर सकते हैं। अच्छा, पर्यटन मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल हैं। फिर है हाल ही में जारी अंकटाड की रिपोर्ट के अनुसार चीन के साथ कौन सा देश मंदी से प्रभावित नहीं होगा? तो आंसर होगा भारत। अंकटाड मतलब होता है United Nation Conference on Trade and Development. तो अभी इसने the Covid shock to developing countries नाम से एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया कि भारत और चाइना को छोड़कर के ग्लोबल इकोनॉमी इस वर्ष मंदी से प्रभावित होगा, यानी कि भारत और चाइना नहीं होंगे। और कुछ समय पहले भी हमने पढ़ा था कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कहा है कि कोरोना वायरस के चलते दुनिया स्पष्ट रूप से मंदी के दौर में पहुँच चुकी है। अच्छा, वैसे भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड एक और वजह से न्यूज में था। अभी इसने सभी देशों की आर्थिक प्रतिक्रियाओं पर निगरानी रखने के लिए एक पॉलिसी ट्रैकर को लॉन्च किया था। और अभी वर्ल्ड बैंक से भी एक न्यूज़ है कि अभी इसने East Asia and Pacific in the time of COVID 19 नाम से एक रिपोर्ट जारी की और उसमें बताया कि कोविड 19 के कारण प्रशांत और पूर्वी एशिया में लगभग 11 मिलियन लोग गरीबी में प्रवेश कर सकते हैं। अंकटाड की बात हुई है, स्थापना 1964 में, हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। फिर है द डेथ ऑफ जीसस पुस्तक का विमोचन किया गया, इसको रिलीज किया गया। इसके लेखक कौन है? आंसर होगा जे एम कोइटजी है। इन्हें 2003 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है और इन्होंने लिखा है इस बुक को। बाकी सविता छाबड़ा हम पढ़ चुके हैं, इन्होंने बुक लिखी थी लीगेसी ऑफ लर्निंग। धर्मेंद्र रॉय ने लिखी थी the thin mind map book और डॉक्टर के के खंडेलवाल ने the commentary and digest on the air act 1981 नाम की बुक लिखी थी। अच्छा, आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि जो अभी 2020 में तीन महीने में जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स आई है उन पे एक छोटा सा वीडियो बना दिया जाए। देखो, वीडियो का टाइम मिलते मैं वीडियो बना दूँगा, लेकिन जब तक वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, हम एक काम करेंगे, अपनी crack gk tricks एप्लीकेशन पे मैं सभी बुक्स एंड ऑथर का क्विज बना करके अपलोड कर दूँगा ताकि आप उसमें प्रैक्टिस लगाते रहो। ये ठीक रहेगा ना? आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। अगर आप कहते हो तो हम ऐसा कर लेंगे। फिर अभी किस देश ने कोविड 19 के इलाज के रूप में भालू के पित्त का उपयोग करने की सिफारिश की है? तो आंसर होगा चाइना ने। तो अभी चाइना की सरकार ने दवाओं की एक सूची तैयार की है जिससे कोरोना वायरस का इलाज करने में उपयोग में लिया जा सकता है। इसमें कुछ तो पारंपरिक दवाएँ हैं और कुछ पश्चिमी दवाएँ शामिल है। और इन दवाओं में एक दवा ऐसी भी है जिसमें जंगली भालू के बाइल यानी कि पित्ताशय गॉल ब्लेडर में पाया जाने वाला तरल पदार्थ जिसे बाइल जूस कहते हैं, उसे उपयोग करने की सिफारिश की है। देखो, चाइना की बात करेंगे तो कैपिटल तो बीजिंग है। कई बार पूछा जाता है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है, तो बीजिंग में है। और विंटर ओलंपिक जो 2022 में होंगे बीजिंग में ही होंगे। करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। याद रखना, अभी जनवरी में ही सिपरी की रिपोर्ट आई थी और उसमें कहा गया था कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हथियार निर्माता देश कौन सा बन गया है, तो चाइना बन गया है। पहले नंबर पे यूएसए है। फिर है उड़ीसा दिवस, अभी हमने कब मनाया, तो आंसर होगा एक अप्रैल को। और एक अप्रैल को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा की स्थापना हुई थी, इसीलिए इसे उड़ीसा दिवस भी कहा जाता है, इसे उत्कल दिवस भी कहा जाता है। और आपको बता दूं 2011 में उड़ीसा का नाम बदल करके ओडिशा कर दिया गया था। अच्छा, एक अप्रैल को एक और का हम स्थापना दिवस मनाते हैं, किसका? आरबीआई का। आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को। फिर है नासा ने सूर्य के अध्ययन के लिए किस मिशन की घोषणा की है? तो आंसर होगा सनराइज मिशन की। सनराइज मतलब होता है sun radio interferometer space experiment. तो अभी नासा ने सूर्य के विशालकाय और सौर कण तूफान का अध्ययन करने के लिए ये सनराइज मिशन की घोषणा की है। और इस मिशन का उद्देश्य है सौर तूफानों का अध्ययन करना और सौर प्रणाली के कार्य का समझना। और ये स्टडी भविष्य के अंतरिक्ष यात्रियों को मंगल ग्रह की यात्रा करने में और सौर तूफानों से बचाने में मदद करेगा। अच्छा देखो, सूर्य की स्टडी के लिए नासा का एक और मिशन है जिसका नाम है पार्कर मिशन। और नासा का चंद्रमा की स्टडी के लिए कौन सा मिशन है? उसका नाम है मिशन आर्टेमिस। और इनका जो मार्स मिशन है जो इस साल शुरू करेंगे ये, जिसमें एक रोवर भेजेंगे ये, जिसका नाम है पेरसेवरेंस। नासा की बात कर लें तो इसका फुल फॉर्म हो गया National Aeronautics and Space Administration. Washington DC में हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1958 में। अध्यक्ष हैं जिम ब्रिडस्टीन। और जब भी नासा की बात आती है मैं आपको कहता हूँ दो अंतरिक्ष यात्रियों के नाम याद रखने हैं आपको। एक तो है क्रिस्टीना कोच और एक है जेसिका मीर। और इन दोनों ने अंतरिक्ष में पुरुषों के बिना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बाहर चहल कदमी करके इतिहास बनाया था। और क्रिस्टीना कोच की बात करेंगे तो अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली महिला बन गई है ये, 328 डेज तक रही है। फिर है यूनाइटेड नेशन के कोप 26 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन, जिसे 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है, ये किस शहर में आयोजित किया जाना था? तो सही उत्तर होगा ग्लासगो में। देखो कोप मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। वैसे मैं आपको बता दूं ये इसी साल होने वाला था नवंबर में, कहाँ पे? ग्लासगो में। पर कोविड 19 के कारण इसे अगले साल के लिए स्थगित कर दिया गया, पोस्टपोन कर दिया गया है। इसके अलावा एक और पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि भारतीय मूल के अशोक शर्मा का नाम आपको याद रखना है, इनको कॉप 26 जलवायु सम्मेलन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब ग्लासगो में ये होना था तो ग्लासगो ये कहाँ पर है? ये देखो स्कॉटलैंड का एक शहर है, स्कॉटलैंड जिसकी कैपिटल एडिनबर्ग है, और जो ये स्कॉटलैंड है ये यूनाइटेड किंगडम का ही एक पार्ट है। अब ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट कैसे है, चलो इसे मैं आपको और मैप से क्लियर करता हूँ। ये जो आप मैप देख रहे हो तो यहाँ पे देखो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, इन तीनों को मिलाकर के बनता है ग्रेट ब्रिटेन। अगर ग्रेट ब्रिटेन में नॉर्दर्न आयरलैंड और जोड़ दिया जाए तो ये कंप्लीट बनता है यूके, यूनाइटेड किंगडम। बाकी इनकी कैपिटल भी आपको याद होनी चाहिए, जैसे कि इंग्लैंड की क्या है, लंदन है, स्कॉटलैंड की हमने देखा एडिनबर्ग है, वेल्स की कार्डिफ है और नॉर्दर्न आयरलैंड की क्या है, बेलफास्ट है। अच्छा, स्कॉटलैंड से करंट अफेयर्स का क्वेश्चन मैं आपको और बताता हूँ। अभी कुछ समय पहले हमने पढ़ा था कि सैनिटरी उत्पादों को मुफ्त करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है, तो आंसर होगा स्कॉटलैंड। अच्छा, आपने इस प्रश्न में देखा 2026 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन, अब ये होगा कब? 2021 में होगा। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कोप 20 ये कहाँ पे हुआ था, तो ये अभी लास्ट दिसंबर में ही हुआ था, याद रखना, स्पेन के मैड्रिड में हुआ था। मैड्रिड स्पेन की कैपिटल है। बढ़ते हैं आगे। फिर है अभी वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 2 अप्रैल को। और इस साल ये हमने तेरहवां ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया। 2008 में इसे पहली बार मनाया गया था। ऑटिज्म को हिंदी में कहते हैं आत्मकेंद्रित। ये एक तरह से मानसिक रोग है, इसमें मस्तिष्क का, माइंड का मतलब डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, तो व्यक्ति जो ऑटिज्म से ग्रसित है वो खुद में ही खोया रहता है। अच्छा, थीम क्या रही इस बार की? The transition to adulthood. फिर है सुंदरम होम फाइनेंस के प्रबंध निदेशक मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा लक्ष्मी नारायण दुर्रई स्वामी को। बाकी जो ऑप्शन है इनको पढ़ो तो जरा। मोहित गोयंका याद आया, याहू डॉट इन के डायरेक्टर बने। अरविंद कृष्णा आईबीएम के सीईओ बने। अजय भूषण पांडे ये हमारे वित्त सचिव बने। सुंदरम फाइनेंस का हेडक्वार्टर आपके चेन्नई तमिलनाडु में है। फिर है किस राज्य में रेडियो स्कूल शुरू किया गया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश की सरकार ने कोरोना वायरस के प्रकोप को कम करने के लिए एक अनोखा रेडियो स्कूल शुरू किया है। इसमें क्या होगा? तो मध्य प्रदेश में ऑल इंडिया रेडियो के सभी केंद्रों पर सोमवार से शनिवार सुबह 11 से 12 बजे तक ये प्रोग्राम चलेगा। इसमें शिक्षा के कार्यक्रम प्रकाशित किए जाएंगे ताकि लॉकडाउन के समय में जो घर पे बच्चे बैठे हुए हैं उनको लाभ मिल सके। मध्य प्रदेश की कैपिटल याद रख लो भोपाल है और यहीं पे देश का पहला ई वेस्ट क्लिनिक भी खुला है। और सीएम अभी बन गए हैं कौन? शिवराज सिंह चौहान। गवर्नर तो लालजी दास टंडन है। याद रखना देश का पहला हीरा संग्रहालय आपके मध्य प्रदेश में ही है, छतरपुर में है। देश का पहला मक्कड़ालय अरकनेरियम भी मध्य प्रदेश में है, जबलपुर में है। और मध्य प्रदेश के इंदौर को भी याद रखो, अभी जो स्मार्ट रैंकिंग आई थी उसमें इंदौर चौथे स्थान पे रहा था, टॉप पे आगरा रहा था। और अभी कोरोना के प्रकोप से बचाव के लिए ड्रोन की सहायता से शहर को सैनिटाइज करने वाला पहला शहर बना था इंदौर। इसके अलावा याद रखना इंदौर में देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम भी बनाया जाएगा। कई बार पूछा जाता है एग्जाम में कि खजुराहो के मंदिर कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में है। अच्छा, एक बार तो प्रश्न एग्जाम में आया था कि असम के खजुराहो किस मंदिर को कहते हैं, तो मदन कामदेव को कहते हैं। और भारत का पहला मेगा फूड पार्क ये कहाँ पे बना है, ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, मध्य प्रदेश के देवास में बना है। फिर है किस राज्य ने नवरत्नालु पेदलंद रिकी इलू योजना शुरू की है, तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। और इस योजना को सभी गरीबों के लिए मकान योजना भी कहा जाता है। तो इस योजना में सफेद राशन कार्ड वाले निर्धन लोगों को एक रुपए में आवास स्थल दिया जाएगा, रहने की जगह जहां पे वो मकान बना के रह सकते हैं। आंध्र प्रदेश याद रखना इसके अभी तो कैपिटल हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित कैपिटल अमरावती है। मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी हैं, गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। और देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन कहाँ पे खुला है, तो आंध्र प्रदेश में खुला है। उसके अलावा आंध्र प्रदेश के अमरावती में ही भारत का 25वां हाईकोर्ट खोला गया है, जिसके अभी वर्तमान में चीफ जस्टिस हैं जे के माहेश्वरी। और अभी कृषि मंत्रालय की रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया था कि 2018-19 में फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश टॉप पर है और सब्जियों के मामले में पश्चिम बंगाल टॉप पर है। और अभी आंध्र प्रदेश में चुनावी भ्रष्टाचार को रोकने के लिए निगाह ऐप भी लॉन्च की थी। और याद रखना भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी आपका आंध्र प्रदेश ही है। उसके अलावा नीति आयोग की रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया गया था कि पोषण अभियान को लागू करने के मामले में टॉप पर है आंध्र प्रदेश। वहीं पे अगर पोषण अभियान में भाग लेने वालों की संख्या के रेस्पेक्ट में बात करेंगे तो तमिलनाडु टॉप पे था। ये दोनों पॉइंट क्लियर रखना। फिर है इंश्योरेंस ऑस्ट्रेलिया जनरल ने भारत की किस बीमा कंपनी में अपनी पूरी 26% की हिस्सेदारी को बेच दी है, तो आंसर होगा एसबीआई जनरल इंश्योरेंस में। तो एक्चुअली 2010 में एसबीआई।
और इंश्योरेंस ऑस्ट्रेलिया जनरल ने मिलकर के एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की शुरुआत की थी, पर अब इंश्योरेंस ऑस्ट्रेलिया जनरल ने इसमें अपनी जो 26 प्रतिशत की हिस्सेदारी थी उसको बेच दी है 310 मिलियन डॉलर में। अब किसको बेची है और कितने में बेची है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये नाम याद रखना है और कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी थी और किसमें थी। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे, मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके एमडी सीईओ हैं पूषण महापात्रा। फिर है 2021 में होने वाली वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप को किस वर्ष के लिए स्थगित कर दिया है? तो आंसर होगा 2022। तो ये वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो कि 2021 में 6 से 15 अगस्त तक ओरेगन के यूजीन शहर में होने वाली थी। ओरेगन ये यूएस का एक स्टेट है, पर अब कोरोना वायरस के कारण इसे रद्द कर दिया गया और अब ये 2022 में होगा। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि कॉमनवेल्थ गेम्स भी आपके 2022 में होंगे। कहाँ पे होंगे? बर्मिंघम यूके में होंगे। और यूरोपियन चैंपियनशिप ये भी 2022 में होगी, म्यूनिख जर्मनी में। उसके अलावा 2022 में आपके एशियन गेम्स भी होंगे चाइना के हांगझोउ में। 2022 में आपके विंटर ओलंपिक गेम्स भी होंगे, कहाँ पे? बीजिंग चाइना में होंगे। और 2022 में ही महिला हॉकी वर्ल्ड कप होंगे स्पेन और नीदरलैंड में। और पुरुषों का वर्ल्ड कप होगा भारत में। जबकि 2022 वाले जो आपके महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होंगे वो आपके साउथ अफ्रीका में होंगे। अच्छा देखो, इसकी तरह और भी कई सारे इवेंट्स हैं जो अभी न्यूज़ में रहे, तो उन सभी के लिए एक छोटा सा मैंने स्पेशल वीडियो बना दिया है आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक उसका मैं नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, उसको पिन कर दूंगा, तो वहां जा करके आप देख सकते हो, क्योंकि वो वीडियो बहुत बेनिफिशियल होगा आप लोगों के लिए। बाकी यहाँ पे वर्ल्ड एथलेटिक्स की बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर मोनाको में है और इसके अध्यक्ष हैं सेबेस्टियन कोई। अच्छा, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट और बताऊंगा मैं आपको। अभी जो आ, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम था विंबलडन ओपन, इसको भी कैंसिल कर दिया गया। और इससे पहले भी हमने पढ़ा था जो दूसरा ग्रैंड स्लैम था फ्रेंच ओपन, उसको भी रद्द कर दिया गया था कोरोना वायरस के कारण ही। ये जो विंबलडन ओपन है ना, ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम माना जाता है इसको। क्या है प्रश्न? हाल ही में दुनिया के सबसे बुजुर्ग पुरुष व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा बॉब वेटन। तो अभी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने ब्रिटेन के बॉब वेटन को सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का खिताब दिया है। ये भी 29 मार्च को ही 112 साल के जीवित सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बन गए हैं। एक्चुअली में अभी तक जो दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे वो थे जापान के चित्तेसु वतनबे। हमने पढ़ा भी था फरवरी में, फरवरी में उनका निधन हो गया था, उनकी उम्र थी 112 वर्ष और 355 दिन। तो अब दुनिया के सबसे बुजुर्ग पुरुष व्यक्ति बन गए हैं बॉब वेटन। अच्छा, मैं पुरुष पुरुष क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अगर अपन बात करते हैं दुनिया की सबसे बुजुर्ग महिला व्यक्ति, तो वो है काने तनाका और उनकी उम्र है 117 वर्ष। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं बॉब वेटन पुरुषों में सबसे बुजुर्ग है, दुनिया में सबसे बुजुर्ग नहीं है। क्योंकि दुनिया में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति की बात करेंगे, न महिला न पुरुष, हम व्यक्ति की बात कर रहे हैं, तो फिर काने तनाका का नाम आएगा। एक वर्ष उम्र इनकी, ये जापान की है। बाकी खगेंद्र थापा का नाम भी याद रखो, जनवरी में इनका निधन हो गया था, ये दुनिया के सबसे छोटे कद के व्यक्ति थे, नेपाल के थे ये। अच्छा, बॉब वेटन कहाँ से हैं ये भी पूछा जा सकता है, ये ब्रिटेन से हैं। ब्रिटेन की कैपिटल आपकी लंदन है, करेंसी इसकी पाउंड स्टर्लिंग है और प्रधानमंत्री का नाम भी याद रखो बोरिस जॉनसन है। इनका नाम अभी न्यूज में क्यों रहा, क्योंकि अभी कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। वैसे ब्रिटेन के जो प्रिंस चार्ल्स हैं वो भी पॉजिटिव पाए गए थे। और ब्रिटेन के अभी वित्त मंत्री बने थे भारतीय मूल के ऋषि सुनक। और आप जानते ही हो पिछले साल ब्रिटेन की गृह सचिव बनी थी प्रीति पटेल। और एक और अपॉइंटमेंट याद रखो, भारत में ब्रिटेन के उच्चायुक्त हाई कमिश्नर बने हैं फिलिप बार्टन। और अभी ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से अलग भी हो चुका है, तो अब यूरोपियन यूनियन में कितने मेंबर कंट्रीज रह गए ये भी एक प्रश्न बनता है, सत्ताईस रह गए हैं। और अभी फरवरी में ही भारत और ब्रिटेन के बीच में एक एक्सरसाइज भी हुआ था, क्या नाम है उसका, अजय वॉरियर। कहाँ पे हुआ था, ब्रिटेन के सेलिसबरी मैदानी क्षेत्र में। वैसे फरवरी में भारत और ब्रिटेन के बीच में इंद्रधनुष अभ्यास भी हुआ था फरवरी के लास्ट में। और ये कहाँ पे हुआ था, उत्तर प्रदेश के वायु सैन्य स्टेशन हिंडन में। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए ऑन टेप। और डेली अगर आप लोग हमारा करंट अफेयर्स का वीडियोस देखते होंगे तो ये चीजें अब आपको रट चुकी होगी। फिर है कोविड 19 के लिए भारत की पहली स्वदेशी परीक्षण किट का नाम क्या है जिसे पुणे में लॉन्च किया गया, तो आंसर होगा पैथो डिटेक्ट। तो पुणे में स्थित जो माई लैब डिस्कवरी की रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम है उसने कोविड 19 के लिए पहली बार भारत में बनी, पूरी तरह से भारत में बनी टेस्ट किट तैयार की है, इसलिए हम इसे कह रहे हैं ये पहली स्वदेशी किट है। और इसे छह सप्ताह के रिकॉर्ड टाइम में बनाया गया है और इसे नाम दिया गया है पैथो डिटेक्ट। याद रखना देश की पहली स्वदेशी किट है ये। आमतौर पे इस तरह की टेस्ट किट को बनाने में तीन से चार महीने लगते हैं, लेकिन इसे रिकॉर्ड छह सप्ताह में बनाया गया है। अच्छा, क्लारा का नाम भी अभी न्यूज में था। ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बॉट है जो कि कोविड नाइन्टीन को स्वयं जांचने में मदद करता है। इसे अमेरिका में लॉन्च किया गया था और policy tracker International Monetary Fund ने लॉन्च किया था इसे देशों की आर्थिक प्रतिक्रियाओं पर निगरानी रखने के लिए। फिर है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी किस देश में स्थित गुरुद्वारे पर हुए आतंकी हमले के लिए अपने पहले विदेशी हमले की जांच कर रही है, तो आंसर होगा अफगानिस्तान। तो अभी राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने अपना पहला विदेशी मामला दर्ज कर लिया है और अभी अफगानिस्तान के काबुल में जो एक गुरुद्वारे पर आतंकी हमला हुआ था उसकी उसने जांच शुरू कर दी है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है, वाईसी मोदी, योगेश चंद्र मोदी। अफगानिस्तान की बात करेंगे तो तीन पॉइंट याद रखो कम से कम, कैपिटल काबुल है, करेंसी अफगान अफगानी है और प्रेसिडेंट फिर से बन गए थे अभी अशरफ गनी। एक और पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, अभी भारतीय फार्माकोपिया को मान्यता देने वाला पहला देश बना था आपका अफगानिस्तान, हमने पढ़ा था इसको। फिर अभी पोकर स्टार्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी को। पोकर स्टार्स ये एक online poker card room game है। अच्छा, ये कौन सा गेम होता है, मैं आपको एक उदाहरण से पहले भी समझाया था, एक सिंपल सा एग्जांपल, जेम्स बॉन्ड मूवी आपने देखी होगी तो वहां पे कसिनो में जो जेम्स बॉन्ड गेम खेलते हैं ना उसे ही कहते हैं पोकर।
और पिछले साल नवाजुद्दीन सिद्दीकी इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे और अभी बन गए हैं महेंद्र सिंह धोनी। बाकी सारा अली खान का नाम भी याद रखो, जेबीएल जो कि एक ऑडियो इक्विपमेंट्स बनाने की कंपनी है, हेडफोन ईयरफोन वगैरह बनाती है ये, सारा अली खान इसकी अभी ब्रांड एम्बेसडर बनी है। अमिताभ बच्चन इंपॉर्टेंट नाम है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर बने थे अभी ये। और शार्दुल ठाकुर की बात करेंगे, टाटा पावर के ब्रांड एम्बेसडर बने ये, क्रिकेटर हैं। और ऋषभ पंत जो कि ऑल्सो क्रिकेटर है, जेएसडब्ल्यू स्टील के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। एक महिला क्रिकेटर का नाम भी याद रख लो, शेफाली वर्मा, ये पेप्सिको की ब्रांड एम्बेसडर बनी। और प्यूमा की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी अभी करीना कपूर। तो ये सारे नए अभी अभी रिसेंटली जो बने हैं उनके नाम मैंने आपको बताया। फिर है जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट में पहली बार किस न्यायाधीश ने यानी कि जज ने भारत के संविधान की शपथ लेकर कार्यभार संभाला है? तो आंसर होगा रजनीश ओसवाल। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट में भारत के संविधान की शपथ लेने वाले रजनीश ओसवाल पहले जज बन गए हैं जम्मू कश्मीर में। इससे पहले अभी तक जब आपको पता है जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के तहत उसे विशेष दर्जा प्राप्त था, तो वहां पे जो भी जज बनते थे केवल उन्हें जम्मू कश्मीर संविधान की शपथ दिलाई जाती थी, भारत के संविधान की नहीं। तो ये पहली बार हुआ है, तो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी भूषण पी धर्माधिकारी का नाम याद रखना, अभी मुंबई हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे नए। और रवि रंजन आप जानते ही हो झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और अमरेश्वर प्रताप शाही ये मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। जम्मू कश्मीर की बात कर लेते हैं तो यहाँ के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने हैं कौन? गिरीश चंद्र मुर्मू। और मैं आपको हजारों बार तो बता ही चुका हूँ, एक गिरीश चंद्र मुर्मू है और इन्हीं के जैसा एक और नाम है जो आपको कंफ्यूज कर सकता है, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष बने हैं। तो दोनों में डिफरेंस याद रखना, मुर्मू और चतुर्वेदी का ही अंतर है। और जम्मू कश्मीर की जो चेनानी नाशरी सुरंग है, और अच्छा ये सुरंग से भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, भारत की सबसे लंबी रोड सुरंग कौन सी है? तो चेनानी नाशरी सुरंग, लंबाई इसकी 9.2 किलोमीटर है। और ये अभी चर्चा में क्यों रही थी? क्योंकि इसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रख दिया गया। वैसे कोलकाता बंदरगाह का नाम भी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है। और मैंने आपको हजारों बार बताया होगा कि इनके नाम पे एक स्टेडियम भी है, कहाँ पर है? गोवा में है। और इनके नाम पे एक और प्रश्न बनता है कि अभी इनके नाम पे एक पुरस्कार दिया गया था, किसको मिला था वो पुरस्कार? असम के मुख्यमंत्री सर्बानंदा सोनोवाल को। याद रखना अभी जम्मू शहर का जो सिटी चौक है उसका नाम बदल के भारत माता चौक कर दिया गया, और जो सर्कुलर रोड चौक है उसका नाम बदलकर अटल चौक कर दिया गया। अच्छा, जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस का नाम भी आपको याद होना चाहिए, गीता मित्तल उनका नाम है। और उनका नाम इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जम्मू कश्मीर की पहली महिला चीफ जस्टिस है वो। फिर अभी एनटीपीसी के मानव संसाधन निदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो आंसर होगा दिलीप कुमार पटेल ने। मानव संसाधन निदेशक को अंग्रेजी में बोलेंगे ह्यूमन रिसोर्स डायरेक्टर। बाकी प्रशांत कुमार ये अभी यस बैंक के एमडी सीईओ बने थे। और नुपुर कुलश्रेष्ठ की बात करेंगे तो भारतीय तट रक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड फोर्स की पहली महिला उप महानिरीक्षक डेप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल बनी थी। चलो ये बताओ, भारतीय तट रक्षक बल के डायरेक्टर जनरल कौन है? ये प्रश्न मैं आप ही पे छोड़ता हूँ, क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कई बार। तो प्रश्न समझ में आया मैंने क्या पूछा आपसे? भारतीय तट रक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड फोर्स के डायरेक्टर जनरल कौन है? फिर है एस एन श्रीवास्तव, इन्हें अभी दिल्ली पुलिस आयुक्त का अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्जेस दिया गया था। एनटीपीसी की बात करेंगे, national payment corporation of India, ये एक महारत्न कंपनी है। अच्छा, महारत्न कंपनी से एक और प्रश्न बन जाएगा, अभी भारत में टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हैं? दस हैं। दस हो गई हैं एक्चुअली पिछले साल। दो कंपनियों को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। अब एक और प्रश्न आपके लिए तैयार हो जाता है, वो दो कंपनियों के नाम आपको बताने, चाहे शॉर्ट में बता दो, जिनको महारत्न कंपनी का दर्जा मिल गया है। एनटीपीसी की स्थापना हुई थी 1975 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष हैं गुरदीप सिंह। फिर है, अभी भारत सरकार ने कोविड 19 को ट्रैक करने के लिए कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो आंसर होगा आरोग्य सेतु। आरोग्य सेतु इसे भारत सरकार के द्वारा कोविड 19 को ट्रैक करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो जब भी अगर कोई व्यक्ति कोविड 19 संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आता है तो ये एप्लीकेशन उसको सचेत कर देगा। बाकी कोरोना वॉच ये भी अभी न्यूज में था, कर्नाटक सरकार ने संक्रमित व्यक्तियों के मूवमेंट को ट्रैक करने के लिए ये कोरोना वॉच नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। प्रज्ञाम एप्लीकेशन, झारखंड सरकार ने लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं में लगे लोगों को ई पास जारी करने के लिए इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और क्वारंटाइन की बात करेंगे तो आईआईटी बॉम्बे ने संक्रमित लोगों पर नजर रखने के लिए इस मोबाइल एप्लीकेशन को बनाया था। एक दो मोबाइल एप्लीकेशन और याद रखो, एक तो राजस्थान पुलिस ने एप्लीकेशन लॉन्च की थी राजकोप सिटीजन ऐप, उसी तरह से नागालैंड सरकार ने self declaration COVID nineteen app launch की थी और अभी पंजाब ने भी कोवा पंजाब एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। फिर है 2021 में तीसरे एशियाई युवा खेल यानी कि एशियन यूथ गेम्स का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो आंसर होगा चाइना में। तो 2021 के एशियन यूथ गेम्स का तीसरा संस्करण होगा ये चाइना में, चाइना के शांटाओ में होगा। अब हो सकता है आप में से कुछ लोग सोच रहे हो कि अभी पूरे देश में, पूरी दुनिया में चाइना से ही ये कोरोना वायरस फैला है, फिर इस खेल की मेजबानी चाइना को कैसे मिल गई और वो भी अगले साल ही। तो ये मेजबानी तो उसे 2019 में मिल गई थी, अभी तो बस टाइम टेबल यानी कि एक शेड्यूल्ड एक तारीख डिसाइड की गई है कि 20 से 28 नवंबर तक होंगे ये 2021 में। चाइना में कुछ और इवेंट्स की बात कर लेते हैं तो 2022 में आपके एशियन गेम्स होंगे, वो भी आपके चाइना में होंगे, चाइना के हांगझाऊ में। और 2022 में ही विंटर ओलंपिक गेम्स होंगे, वो भी आपके चाइना में होंगे। 2022 में ही आ, महिला हॉकी वर्ल्ड कप होंगे, वो कहाँ पे होंगे? वो स्पेन और नीदरलैंड में होंगे। और पुरुषों का जो वर्ल्ड कप होगा वो भारत में होगा। और 2022 में और क्या इवेंट होगा? एक महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी होगा, वो होगा आपके साउथ अफ्रीका में। अच्छा, एक प्रश्न आपसे यहाँ पूछ लेता हूं मैं, 2022 में ही फीफा मेंस वर्ल्ड कप होंगे, वो कहाँ पे होंगे? चलो बताओ कहाँ पे होंगे वो। फिर अभी क्रिकेट में डकवर्थ नियम देने वाले गणितज्ञ टोनी लुइस का निधन हो गया, ये किस देश के थे? तो आंसर होगा ब्रिटेन के। तो क्रिकेट में जो डीएलएस सिस्टम होता है ना, यानी कि डकवर्थ लुइस सिस्टम, ये नियम देने वालों में शामिल थे ये टोनी लुइस और इनका अभी निधन हो गया है। अच्छा, क्या होता है ये नियम? तो क्रिकेट मैच में जैसे कि मौसम खराब हो गया या किसी भी कारण से जो बैटिंग करने वाली टीम होती है उसके लिए एक टारगेट स्कोर का लक्ष्य जिस मेथड के थ्रू कैलकुलेट किया जाता है उसे ही कहते हैं डकवर्थ लुइस स्टर्न मेथड। ये बेसिकली एक मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है। तो दो गणितज्ञ थे, दो मैथमेटिशियन दोस्त थे, टोनी लुइस और फ्रैंक डकवर्थ। इन्होंने इस नियम को बनाया था जिसे 1999 में आईसीसी के द्वारा अपनाया गया था। और आपको बता दूं 2010 में टोनी लुइस को इसके लिए order of the Britain award भी दिया गया था और अभी इनका निधन हो गया। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट होगा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। फिर है अंतरराष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस यानी कि international day for mine awareness, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 4 अप्रैल को। तो जो माइंस होती है और मुख्य रूप से जो बारूदी सुरंगें होती है उनमें जो लोग काम करते हैं तो उनको कई खतरों का सामना करना पड़ता है। तो उसी खतरों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इसे मनाया जाता है। पहली बार इसे 2006 में मनाया गया था। फिर है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने 2022 में होने वाले 19वें एशियन गेम्स के शुभंकर यानी कि मैस्कॉट के रूप में किसे चुना है? तो आंसर होगा उपर्युक्त सभी, कोंगोंग, लियान लियान, चेन चेन। अब सबसे पहला प्रश्न तो आपके माइंड में ये आया होगा कि ये 19वें एशियन गेम्स होंगे कहाँ पे? तो ये चाइना में होंगे, चाइना के हांगझाओ में। और अभी ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने द स्मार्ट ट्रिपल के नाम से फेमस ये तीनों रोबोट कोंगोंग, लियान लियान, चैन चेन को इसका शुभंकर चुना है। तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट है। अच्छा देखो, अभी आपको पता है, हमने पढ़ा भी था 2022 में जो विंटर ओलंपिक्स होंगे वो भी कहाँ पे होंगे? चाइना के बीजिंग में होंगे। और उसके शुभंकर की बात कर ले मैस्कॉट की, तो एक तो है मुस्कुराता हुआ पांडा जिसे बोलते हैं बिंग ड्वेन ड्वेन, और एक है चीनी लालटेन जिसे बोलते हैं श्वेन रॉन रॉन। अच्छा देखो, ये तो है एशियन गेम्स, और अभी पीछे ही हमने पढ़ा था एशियन यूथ गेम्स, और वो कहाँ पे होंगे? 2021 में होंगे चाइना में, चाइना के शांटाओ में होंगे। अच्छा वैसे बात शुभंकर की है, मैस्कॉट की है, तो अभी कुछ इंपॉर्टेंट शुभंकर मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि 2020 के जो नेशनल गेम्स होने वाले हैं आपके नवंबर में गोवा में होंगे, उसका शुभंकर है रूबीगुला, जो कि एक फ्लेम थ्रॉटेड बुलबुल है, और ये आपका गोवा का स्टेट बर्ड भी है, याद रखना। और जो टोक्यो ओलंपिक 2020 जो अभी पोस्टपोन हो गए हैं, 2021 में होंगे अब ये, उसका मैस्कॉट है मिराई तोबा और सोमाइती। ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, याद रखना। एक तो ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, और एक जो बीजिंग ओलंपिक हो गए 2022 में, वो भी प्रश्न आ चुका है एग्जाम में। बाकी ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया की बात कर लेते हैं तो इसका हेडक्वार्टर आप याद रख लो कुवैत सिटी में है। फिर है 2021 के जो वर्ल्ड गेम्स हैं उनको 2022 के लिए स्थगित कर दिया गया है। आपको बताना है इन खेलों का आयोजन कहाँ पे किया जाना था, तो आंसर होगा बर्मिंघम में। अच्छा ध्यान से सुनना, ये बर्मिंघम यूके वाला नहीं है, ये अमेरिका वाला है। एक्चुअली में अमेरिका के अलबामा राज्य के बर्मिंघम शहर में होने वाले थे ये वर्ल्ड गेम्स, 2021 में होने वाले थे, पर अब इन्हें 2022 के लिए शिफ्ट कर दिया गया है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताऊं तो अभी तक जितने भी इवेंट रद्द हुए हैं वो कोरोना वायरस के कारण हुए हैं, पर ये इवेंट ऐसा है जो कि कोरोना वायरस के कारण रद्द नहीं किया गया। एक्चुअली में देखो, हमने पढ़ा था, आपको याद होगा 2020 के जो टोक्यो ओलंपिक हैं उनको कोरोना वायरस के कारण पोस्टपोन कर दिया गया, जो अब होंगे 2021 में। अब वो भी 2021 में होंगे और ये भी 2021 में होने थे, तो दोनों में टकराव हो रहा था, इसी कारण से इनको शिफ्ट कर दिया गया 2000 में। ये जो वर्ल्ड गेम्स हैं ये भी हर चार साल में होते हैं। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताता हूँ, वर्ल्ड गेम्स में जो भी गेम्स होते हैं वो वही गेम्स होते हैं जो कि ओलंपिक गेम्स में नहीं होते हैं। बात समझ में आई? मतलब ओलंपिक में जो गेम्स नहीं हो रहे हैं वो गेम्स यहाँ पे होते हैं। टोटल अभी 32 गेम्स शामिल हैं इसमें। तो अब ये वर्ल्ड गेम्स कब होंगे? 2022 में होंगे। फिर है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप को कोविड 19 महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया है। ये किस देश में खेला जाना था? तो आंसर होगा ये भारत में होने वाला था। इसी साल होता ये, आ, 2 से 21 नवंबर तक होता, लेकिन अभी कोरोना वायरस के कारण इसे स्थगित कर दिया गया है। बाकी फीफा की बात है तो दो तीन पॉइंट याद रख लो, जैसे कि इसकी स्थापना 1904 में हुई, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है और इसके अध्यक्ष हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो। और आपको याद होगा 2019 के जो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप हुए थे कहाँ पे? फ्रांस में, वो जीता था किसने? यूएसए ने। किसको हरा करके? नीदरलैंड को हरा करके। और उसमें बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड मिला था मेगन रेपिनो को, यूएसए की है ये। और फीफा की बात आई है तो मैंने आपसे पीछे पूछा भी था फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022 में कहाँ पे होंगे, तो वो होंगे कतर में। जिस जिसको नहीं याद था वो ध्यान रखना, वैसे सबको याद है। इसके अलावा 2026 में जो होंगे वो कनाडा, मैक्सिको और यूएसए में होंगे, ये पॉइंट भी याद रखो। इसके अलावा जनवरी फरवरी में हमने पढ़ा था कि जो फीफा रैंकिंग आई थी उसमें भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम की रैंक क्या रही थी? 108 पे रही थी। भारतीय पुरुष हॉकी टीम की रैंकिंग की बात कर रहा हूँ, और उसमें टॉप पे रही थी बेल्जियम टीम। फिर एक किस कंपनी ने कोविड 19 से संबंधित जानकारी के लिए Watson assistant for citizens platform launch किया है? तो आंसर होगा आईबीएम ने। तो अभी आईबीएम ने कोविड 19 से संबंधित सवालों के जवाब फ्री में देने के लिए Watson assistant for citizens platform launch किया है। ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी प्लेटफॉर्म है जो कि कोविड 19 से संबंधित प्रश्नों पर विश्वसनीय जानकारी प्रदान करेगा। आईबीएम की याद रखो, इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ये एक अमेरिकी मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसकी स्थापना 1911 में हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है और इसके अभी नए सीईओ कौन बन गए हैं, ये नया अपॉइंटमेंट है। ये आपसे पूछूं या मैं बता दूं? चलो मैं बताता हूं। इसके सीईओ हैं अरविंद कृष्णा, भारतीय मूल के हैं, तो नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छा, एक प्रश्न एक बार एग्जाम में इससे रिलेटेड आया था, वो मैं आपको बताता हूँ। आईबीएम का निक नेम पूछा गया था एक एग्जाम में, तो ये आपको याद रखना है। इसका निक नेम है बिग ब्लू। क्या नाम है? Big blue.
फिर है कोविड 19 के उपचार में लगे स्वास्थ्य कर्मियों के आने जाने में यानी कि उनके परिवहन में कौन मदद करेगा? तो आंसर होगा उबर। उबर कैब है। तो अभी राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा में लगे स्वास्थ्य कर्मियों को आवाजाही में सुविधा प्रदान करने के लिए उबर के साथ एक समझौता किया है। तो इस समझौते में उबर कोविड 19 रोगियों के उपचार में लगे जो भी स्वास्थ्य कर्मी हैं उनको ट्रांसपोर्ट सर्विस प्रोवाइड करेगा। उबर की बात कर लेते हैं, 2009 में इसकी स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएसए में है और इसके सीईओ हैं दारा खोसरोशाही। फिर है फिच रेटिंग ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया है? तो आंसर होगा दो परसेंट, बहुत कम है, सबसे कम है। तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है फिच, उसने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट घटा करके केवल दो प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है और इसका कारण वही है कोरोना वायरस। देखो जो ये फिच रेटिंग है ना, विश्व की तीन सबसे बड़ी रेटिंग एजेंसियों में से एक है। एक तो ये फिच रेटिंग हो गया, एक मूडीज हो गया एंड एस एंड पी यानी कि स्टैंडर्ड एंड पुअर्स हो गया। तो ये तो जब भी इनकी रेटिंग्स आए तो अपडेटेड वाली आप याद रखा करो, ये इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती। बाकी मैं आपको और भी रिवाइज करा देता हूँ जो हम पीछे पड़ चुके हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अभी चार प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट किस वित्त वर्ष के लिए, किस फाइनेंशियल ईयर के लिए, 2020-21 की हम बात कर रहे हैं। उसी तरह से इंडिया रेटिंग्स ने 3.6 परसेंट कहा है, एस एंड पी ने 3.5 परसेंट कहा है और क्रिसिल ने, क्रिसिल ने कितना कहा है, इसने भी 3.5 परसेंट कहा है। एसबीआई ने कहा है 2.6 परसेंट रहेगा और मूडीज ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए कहा 2.5 परसेंट रहेगा। ये सारी अपडेटेड वाली बताइए, इसके बाद इनमें कोई चेंज नहीं आया, यानी कि लास्ट अपडेटेड वाली है, तो इनको याद रखना। फिर है केंद्र सरकार के अनुसार जम्मू कश्मीर में कितने साल से रहने वाले नागरिक डोमिसाइल के हकदार होंगे? तो आंसर होगा पंद्रह साल। तो अभी केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के लिए एक नया डोमिसाइल कानून तैयार किया है और इस कानून के तहत पंद्रह साल से अगर आप कश्मीर में रहते हो तो आप यहाँ के डोमिसाइल यानी कि निवासी माने जाएंगे। या जो भी बच्चे हैं वो सात साल से वहां पे पढ़ाई कर रहे हैं वहां के स्कूलों में और दसवीं और बारहवीं के एग्जाम भी उन्होंने वहीं पे दिए हैं, तो वो भी डोमिसाइल के हकदार होंगे। अच्छा, ये डोमिसाइल में बार बार वर्ड यूज कर रहा हूँ, उसका मतलब एक्चुअली होता क्या है? तो डोमिसाइल एक ऐसा दर्जा होता है जो किसी भी राज्य में लोगों को कानूनी तौर पर स्थायी निवासी बनाता है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको याद रखना। बाकी जम्मू कश्मीर के बारे में मैं आपको ऑलरेडी पीछे बता चुका हूँ, तो अभी बढ़ते हैं आगे। फिर है राष्ट्रीय समुद्री दिवस, national maritime day of India, ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा पांच अप्रैल को। अच्छा, पांच अप्रैल को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि पांच अप्रैल 1919 में भारत से पहला समुद्री जहाज ब्रिटेन की यात्रा पर गया था, इसीलिए। और किस कंपनी का वो जहाज था? तो सिंधिया स्टीम नेविगेशन कंपनी का। और उस जहाज का नाम क्या था? एस एस लॉयल्टी था। अच्छा, इस बार की थीम आपको याद रखनी है, sustainable shipping for a sustainable planet, स्थायी ग्रह के लिए सतत शिपिंग। और इस बार ये हमने सत्तावनवा राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया। अच्छा, ये तो राष्ट्रीय समुद्री दिवस हो गया, एक अंतरराष्ट्रीय समुद्री दिवस भी होता है वर्ल्ड मैरीटाइम डे, वो हम कब मनाते हैं? तो देखो उसका कोई डेट फिक्स नहीं है। तो सितंबर के लास्ट वीक में जो थर्सडे होता है उस दिन उसको मनाया जाता है। जैसे कि 2019 में ये हमने मनाया था 26 सितंबर को और 2020 में हम मनाएंगे इसे 24 सितंबर को। तो सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाते हैं। और इसी तरह से एक विश्व महासागरीय दिवस भी होता है, वर्ल्ड ओशियन डे, वो हम मनाते हैं 8 जून को। दोनों में है तो पानी ही। अच्छा, पानी से याद आया, एक वर्ल्ड वाटर डे भी होता है जो हम कब मनाते हैं? 22 मार्च को मनाते हैं। 22 मार्च को वैसे बिहार दिवस भी मनाया जाता है। अच्छा, इसी के साथ एक और पॉइंट मुझे आपको बताना है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस के अवसर पर समुद्री क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले लोगों को वरुण नाम से एक पुरस्कार भी दिया जाता है। तो उसका नाम याद रखना, क्या नाम है? वरुण पुरस्कार। फिर है, अभी भारतीय रेलवे के किस डिवीजन ने दूध दुरंतो स्पेशल ट्रेन शुरू की है? तो आंसर होगा दक्षिण मध्य रेलवे ने। तो अभी दक्षिण मध्य रेलवे ने कोरोना वायरस महामारी के कारण जो आपका लॉकडाउन लगा हुआ है उस समय बिना रुकावट परिवहन और आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए इस दूध दुरंतो स्पेशल ट्रेन को शुरू किया है। और अभी इसे ये दिल्ली से छह दूध के टैंकर, आम, खरबूजे वगैरह लेकर के इसको रवाना किया गया था। अच्छा, दक्षिण मध्य रेलवे से याद रखना, अभी इसने डोर स्टेप बैंकिंग के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ समझौता भी किया था। बाकी जो उत्तर रेलवे है ये भी अभी न्यूज में था, क्योंकि उत्तर रेलवे जोन ने पहले आदर्श हॉस्पिटल आइसोलेशन कोच का निर्माण पूरा कर लिया है। बाकी पूर्वी तट रेलवे की बात करेंगे तो ये ईस्ट कोस्ट रेलवे ने भुवनेश्वर में अपना पहला वेस्ट टू एनर्जी प्लांट खोला था। और अभी एक और पॉइंट याद रखना कि भारत सरकार ने 2024 तक 100% रेलवे के इलेक्ट्रिफिकेशन विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा है। रेल मंत्री पीयूष गोयल है हमारे और पहले रेल मंत्री थे जॉन मथाई। अच्छा, तीन ट्रेन की बात मैं हमेशा करता हूँ जब भी रेलवे की बात आती है। देखो, तीन प्राइवेट ट्रेन है हमारे पास। पहली प्राइवेट ट्रेन जिसका नाम है तेजस एक्सप्रेस जो चलती है दिल्ली लखनऊ के बीच में। दूसरी प्राइवेट ट्रेन का नाम है तेजस एक्सप्रेस जो चलती है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। और तीसरी अभी शुरू हुई है, वो चलती है इंदौर और वाराणसी के बीच में और उसका नाम है काशी महाकाल एक्सप्रेस। तो ये भी याद रखना। फिर अभी किस भारतीय एनजीओ ने प्रतिष्ठित स्कॉल अवार्ड जीता है? तो आंसर होगा अरमान ने। तो भारत का एक जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एनजीओ है जिसका नाम है अरमान, और अभी इसे प्रतिष्ठित स्कॉल अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसे भारत में मातृ और शिशु स्वास्थ्य क्षेत्र में योगदान के लिए चुना गया है और ये एशिया से चुना जाने वाला एकमात्र एनजीओ है। अच्छा, बी आर ए सी ये भी एक एनजीओ है, बांग्लादेश का एनजीओ है ये, और ये भी अभी न्यूज में था जब इसने जेनेवा स्थित एडवाइजर के द्वारा जारी 500 एनजीओ की लिस्ट को टॉप किया था। फिर है ऑपरेशन संजीवनी के तहत भारत ने किस देश को 6.2 टन दवाओं की आपूर्ति की है? तो आंसर होगा मालदीव को। तो अभी भारतीय वायुसेना के जो हरक्यूलिस विमान है उसने कोविड 19 से निपटने के लिए सहायता के रूप में मालदीव को लगभग 6.2 टन आवश्यक दवाओं की आपूर्ति की है।
और इस मिशन को ऑपरेशन संजीवनी का नाम दिया गया है। मालदीव की बात है तो याद रखना कैपिटल इसकी माले है, करेंसी है रुपया, प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली। इसके अलावा याद रखना अभी मालदीव न्यूज में था क्योंकि ये फिर से एक बार फिर से कॉमनवेल्थ देशों का सदस्य बन चुका है। कौन से नंबर का? चौवनवे नंबर का, यानी कि ये पहले भी था, फिर इसने सदस्यता छोड़ दी थी और फिर से ज्वाइन कर लिया। मालदीव की संसद को बोलते हैं पीपुल्स मजलिस। और आपको याद होगा अभी कोरोना वायरस से निपटने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने 10 मिलियन डॉलर की राशि के साथ सार्क फंड बनाया था और उसमें मालदीव ने कितनी राशि दी थी? 2 लाख डॉलर की। फिर है किस राज्य के मुख्यमंत्री को पेटा के द्वारा हीरो टू एनिमल अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा उड़ीसा। एक्चुअली में अभी जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने आवारा पशुओं के भोजन के लिए चौवन लाख रुपए मंजूर किए हैं, तो उनके इसी प्रयासों का सम्मान करने के लिए पेटा इंडिया उन्हें हीरो टू एनिमल अवार्ड से सम्मानित करेगा। पेटा, पेटा की फुल फॉर्म होती है people for the ethical treatment of animal. तो ये पशुओं के अधिकारों के लिए काम करने वाली एक नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर है यूएसए में। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा एक नवंबर या दिसंबर की बात है, विराट कोहली को PETA person of the year, Virat Kohli को PETA person of the year India में चुना गया था विराट कोहली को, जबकि ग्लोबली चुना गया था जॉकिन फिनिक्स को। जॉकिन फिनिक्स, इनका नाम भी आपने कई बार सुना होगा। अभी जोकर मूवी के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था इनको, अभी जो बानवे नंबर के ऑस्कर हुए थे उसमें। फिर अभी चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स ने सर्वाधिक संख्या में रेल इंजन बनाकर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। आपको बताना है ये किस राज्य में स्थित है, तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल के आसनसोल में है ये चितरंजन लोकोमोटिव वर्क। लोकोमोटिव मतलब होता है रेल का इंजन, यहाँ पे रेल के इंजन बनाए जाते हैं। और ये अभी न्यूज में रहा क्योंकि वित्त वर्ष 2019-20 में 431 रेल इंजन बना करके इसने एक नया रिकॉर्ड बना दिया। और आपको बता दूं ये पहली बार नहीं है जब इसने रिकॉर्ड बनाया है, इससे पहले भी यानी कि वित्त वर्ष 2018-19 में भी इसने 402 इंजन बना करके Limca book of world record में अपना नाम दर्ज कराया था। और एक बार फिर इन्होंने 431 रेल के इंजन बना करके अपना नाम Limca book of world record में दर्ज कराया है। अब ये पश्चिम बंगाल में है तो पश्चिम बंगाल से भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करो। पहले तो इसकी कैपिटल बताओ, कोलकाता में है। कोलकाता में आपका जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर भी है। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है, ये प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। हुगली नदी के किनारे स्थित है और हुगली नदी के नीचे ही भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन भी चलेगी। उसके अलावा याद रखना अभी डाक विभाग ने भारत में पहली बार मुफ्त डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा शुरू की, कहाँ पे? कोलकाता में। मुख्यमंत्री यहाँ की ममता बनर्जी हैं, गवर्नर है जगदीप धनखड़। और अभी बंगाल क्रिकेट संघ के अध्यक्ष बने थे कौन? अभिषेक डालमिया, सबसे युवा अध्यक्ष बने ये। और अभी कृषि मंत्रालय ने 2018-19 के लिए सब्जी उत्पादन में किसको सबसे आगे बताया था? पश्चिम बंगाल को सबसे आगे बताया था। और फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश को। इसके अलावा याद रखना पश्चिम बंगाल के आसनसोल रेलवे स्टेशन पे बनाया गया है देश का पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स, यानी कि चलता फिरता रेस्टोरेंट।
फिर है किस राज्य में लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी सेफ टनल लगाई गई है, तो आंसर होगा तेलंगाना में। तो अभी तेलंगाना में लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी सेफ टनल लगाया गया है और इसे कहाँ पे लगाया गया है, तो राज्य के पुलिस महानिदेशक कार्यालय में। तो मतलब आप फिगर में देख रहे होंगे ये सुरंग टाइप स्ट्रक्चर है जिसमें कोई व्यक्ति अगर एक तरफ से गुजरेगा और दूसरी तरफ से निकलेगा, मतलब उसमें से गुजरते वक्त स्प्रे से छिड़काव होगा, जिससे 20 सेकंड के अंदर अंदर उस व्यक्ति पे जो भी बैक्टीरिया वगैरह लगे हैं वो सारे खत्म हो जाएंगे। और आपको बता दूं इसी तरह से एक फुल बॉडी कीटाणु शोधन कक्ष यानी कि डिसइंफेक्शन चैम्बर डीआरडीओ ने भी तैयार किया है और वो कोरोना वायरस संक्रमण से लोगों को बचाने में जो स्वास्थ्यकर्मी लगे हुए हैं उनको सैनिटाइज करने के लिए बनाया गया है वो फुल बॉडी डिसइंफेक्शन चैम्बर, वो डीआरडीओ ने बनाया है और ये तेलंगाना ने है। तो दोनों मिलते जुलते थे इसलिए मैंने आपको एक साथ बता दिया। बाकी तेलंगाना की बात कर लेंगे तो याद रखो आंध्र प्रदेश से कब अलग हुआ था ये 2 जून 2014 को आप जानते ही हो। कैपिटल हैदराबाद है। अच्छा, कई बार प्रश्न पूछा जाता है यहाँ से आपके एग्जाम में कि हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है, तो मूसी नदी के किनारे स्थित है। गवर्नर है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन, मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। याद रखना 2020 चल रहा है तो 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का वर्ष घोषित किया था तेलंगाना ने। उसके अलावा जो इसकी कैपिटल है हैदराबाद, यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर भी बनाया गया है और हैदराबाद में ही भारतीय रेलवे ने फाइनेंशियल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट भी खोला है और नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट भी खुला है यूनानी मेडिसिन फॉर स्किन डिजीज के लिए, यहीं हैदराबाद में। और आपको याद होगा हैदराबाद को ही UNESCO creative city of gastronomy का अवार्ड भी मिला था पाक कला के लिए, वहीं फिल्मों के लिए मिला था मुंबई को। फिर है हाल ही में किसे Naismith memorial basketball hall of fame के सदस्य के रूप में चुना गया, तो आंसर होगा कोबे ब्रायंट को। तो वैसे तो निधन हो चुका है इनका कोबे ब्रायंट का, हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट में आपको याद होगा ये यूएस के बास्केटबॉल प्लेयर थे और हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट हुआ था, उसमें इनकी बेटी और इनका और कुछ और व्यक्तियों का निधन हो गया था। लेकिन अभी Naismith memorial basketball hall of fame के सदस्य के रूप में इनको चुना गया है, इसीलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। बाकी एलिस्टर कुक की अगर बात करेंगे तो इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर हैं ये और नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था इनको। टाइगर वुड्स की बात करेंगे, यूएसए के गोल्फर हैं ये और दो तीन कारण से इनका नाम न्यूज में था। एक तो 2019 में presidential medal of freedom award मिला था जो कि अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, खुद डोनाल्ड ट्रंप ने इनको दिया था ये सम्मान। और अभी इन्हें 2021 के world golf hall of fame में शामिल किया गया, तो इनका नाम भी न्यूज में है। बाकी सचिन तेंदुलकर आप जानते ही हो, आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले छठे भारतीय बने थे। इनसे पहले पांच भारतीय कौन कौन है? अनिल कुंबले, सुनील गावस्कर, कपिल देव, बिशन सिंह बेदी और राहुल द्रविड़। फिर अभी विकास और शांति के लिए खेल के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में कब मनाया गया, तो आंसर होगा 6 अप्रैल को। इसे बोलेंगे international day of sport for development and peace, या सिंपल सा आप बोल दो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे, आपको याद रह जाएगा, 6 अप्रैल को मनाया। अच्छा, ये तो इस इंटरनेशनल स्पोर्ट डे हो गया। एक नेशनल स्पोर्ट डे भी हम मनाते हैं महान हॉकी प्लेयर थे हमारे मेजर ध्यानचंद जी, उनके जन्मदिन को कब मनाते हैं? 29 अगस्त को मनाते हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट डे मैं आपको शायद बताना भूल गया, 5 अप्रैल को, क्योंकि इसी साल वो पहली बार मनाया गया तो वो बताना इंपॉर्टेंट रहेगा। अंतरराष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, तो वो भी आप याद रखना, क्योंकि पीछे मैंने आपको 5 अप्रैल बताया था अभी किसी क्वेश्चन में, राष्ट्रीय समुद्री दिवस, नेशनल मैरीटाइम डे, वो मुझे वहीं पे बताना था लेकिन वो मैं भूल गया, तो अभी बता रहा हूँ। पहली बार मनाया इसी साल, तो वो ध्यान रखना। फिर अभी सेबी में शामिल किस पूर्णकालिक सदस्य का कार्यकाल 6 माह के लिए बढ़ा दिया, यानी कि फुल टाइम मेंबर कौन है जिनका टाइम पीरियड 6 माह के लिए बढ़ा दिया, तो आंसर होगा माधवी पुरी बुच। तो इनका नाम इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये सेबी की फुल टाइम मेंबर बनने वाली पहली महिला है और सेबी में बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल प्राइवेट क्षेत्र की पहली महिला भी यही है। बाकी समीर अग्रवाल की बात करेंगे तो वॉलमार्ट इंडिया के सीईओ बने थे ये। राजेश कुमार की बात करेंगे तो सिबिल, सिबिल के एमडी सीईओ बने ये। सिबिल मतलब credit information bureau India limited. बाकी सेबी की बात है तो फुल फॉर्म याद ही होगी आपको क्या है, security and exchange board of India. देखो इसकी स्थापना में थोड़ा सा डाउट रहता है स्टूडेंट्स को, इसकी स्थापना तो वैसे 1988 में हो गई थी, लेकिन इसे वैधानिक शक्तियां दी गई थी 1992 में। हेडक्वार्टर मुंबई में है, अजय त्यागी इसके अध्यक्ष हैं, जिनका भी अभी कार्यकाल छह माह के लिए बढ़ा दिया गया। फिर अभी कैबिनेट ने राष्ट्रपति और सांसदों के वेतन में कितने प्रतिशत की कटौती को मंजूरी दी है, तो आंसर होगा 30 प्रतिशत। तो कोविड 19 के संकट को देखते हुए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और सभी राज्यों के राज्यपाल के साथ साथ सभी सांसदों ने अपनी सैलरी का 30 प्रतिशत योगदान देने का फैसला किया है। तो 1 अप्रैल 2020 से एक साल के लिए जो भी उनका वेतन, भत्ता, जो भी पेंशन है, उसे अब 30 प्रतिशत से कम कर दिया जाएगा। इसके अलावा 2020-21 के लिए और 2021-22 के लिए सांसदों को मिलने वाला एम पी एल ए डी जो फंड है उसको भी अस्थायी तौर पर निलंबित कर दिया है, मतलब वो अब इनको नहीं मिलेगा। अच्छा, ये होता क्या है एम पी एल ए डी? तो इसकी फुल फॉर्म होती है member of parliament local area development, यानी कि सांसद क्षेत्रीय विकास निधि। सिंपल भाषा में आपको समझाऊं तो हर सांसद को अपने निर्वाचन क्षेत्र में विकास कार्य करने के लिए हर साल जो फंड दिया जाता है, और वो कितना दिया जाता है, 5 करोड़ रुपए का फंड दिया जाता है, उसे ही कहते हैं ये एम पी एल ए डी। तो अब ये भी 2 साल के लिए नहीं दिया जाएगा और इससे जो भी फंड इकट्ठा होगा, जो भी हम बचा सकेंगे, उसका उपयोग देश की स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने में किया जाएगा। फिर अभी संगरोध यानी कि क्वारंटाइन का उल्लंघन करने वालों का पता लगाने के लिए जियो फेंसिंग एप्लीकेशन का प्रयोग करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा केरल। तो किसी व्यक्ति को अगर क्वारंटाइन में रखा गया है और वो क्वारंटाइन क्षेत्र को छोड़ करके बाहर निकल जाता है या वहां से भागने की कोशिश करता है, तो उसकी जानकारी एसएमएस या ईमेल के थ्रू जो संबंधित अधिकारी होगा उसको मिल जाएगी, फिर वो उसके हिसाब से जो एक्शन लेना होगा वो ले सकता है। तो एक्चुअली आप कह सकते हो ये क्वारंटाइन किए हुए लोगों को ट्रैक करने के लिए बनाया गया है कि वहां से कोई भागने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। तो कोविड नाइन्टीन मामलों को ट्रैक करने के लिए जियो फेंसिंग का उपयोग करने वाला पहला राज्य बन गया है केरल।
फिर अभी किस बैंक ने डोर स्टेप सर्विस शुरू की है तो आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। तो अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कोरोना वायरस के कारण लोगों को हो रही परेशानी से बचाने के लिए डोर स्टेप सुविधा शुरू की है। तो अगर बैंक के ग्राहकों को नकदी की जरूरत है, पैसे की जरूरत है, तो बैंक अपने ग्राहकों को घर पर नकदी पहुंचाएगा। और इसके पहले ये सुविधा केवल सीनियर सिटीजन्स और जो दिव्यांग लोग होते हैं उन्हीं के लिए थी, पर अब ये सर्विस उसके हर ग्राहक को मिलेगी, बट आपका केवाईसी होना चाहिए तभी आपको ये सुविधा मिलेगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1955 में हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर है, चेयरपर्सन है रजनीश कुमार, जो कि इंडियन बैंक एसोसिएशन के भी अध्यक्ष हैं। अभी एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे चल्ला श्रीनिवासुलु शेट्टी। फिर है नैस्कॉम के नए अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो आंसर होगा प्रवीण राव को। कई जगह इनका नाम यूबी प्रवीण राव भी लिखा हुआ है, तो आप दोनों ध्यान रखना। तो इन्फोसिस के सीईओ हैं ये प्रवीण राव, और अभी इन्हीं को नैस्कॉम का अध्यक्ष बनाया गया है, जबकि रेखा मेनन को उपाध्यक्ष बनाया गया है। अच्छा, प्रवीण राव से एक और नाम मैं आपको मिलता जुलता बताता हूँ, प्रवीण जाधव का। अभी हमने शायद पीछे ही पढ़ा था, पेटीएम मनी के एमडी सीईओ थे ये अभी तक, लेकिन अभी इन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया है। बाकी दिलीप कुमार पटेल की बात करेंगे तो एनटीपीसी के मानव संसाधन निदेशक एचआर डायरेक्टर बने ये, तो इनका नाम भी ध्यान रखना। नैस्कॉम, नैस्कॉम की फुल फॉर्म हो गई national association of software and services companies. 1988 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके अध्यक्ष यही बन गए प्रवीण राव। और किसकी जगह ली इन्होंने? केशव आर मुरुगेश की। फिर है हाल ही में जारी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की नवीनतम रैंकिंग में भारतीय पहलवान बजरंग पूनिया किस स्थान पर रहे? तो सही उत्तर होगा दूसरे स्थान पे। तो पहले भी ये दूसरे स्थान पर ही थे और अभी ये जो रैंकिंग आई उसमें भी ये दूसरे स्थान पर ही है। किस कैटेगरी में? तो 65 किलोग्राम वर्ग में ये दूसरे स्थान पर है। अच्छा, पहले स्थान पे कौन है? तो पहले स्थान पे है रशिया के गदजी मुराद रशीदोव। बजरंग पुनिया से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, वो याद रखना। ये 2019 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था इनको। इनके साथ दीपा मलिक को भी मिला था और ये दोनों हरियाणा के हैं। दीपा मलिक एक शॉर्ट पुट प्लेयर है, बजरंग पुनिया तो पहलवान है ही सही। फिर है पहली बार किस देश में एक बाघ कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ है? तो आंसर होगा अमेरिका में। अमेरिका के न्यूयॉर्क में ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर है और वहां पे चार साल का एक बाघ है जो कि कोरोना वायरस से संक्रमित हो गया है और इस टाइगर का नाम है, इस बाघ का नाम है नाडिया। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अभी किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए फाइव टी योजना की घोषणा की है? तो आंसर होगा दिल्ली सरकार ने। तो दिल्ली सरकार ने कोरोना वायरस के प्रसार को फैलने से रोकने के लिए फाइव टी योजना की घोषणा की है। अब फाइव टी में इन फाइव टी का मतलब क्या हो गया? पहले टी का मतलब हो गया टेस्टिंग, फिर हो गया ट्रेसिंग, फिर हो गया ट्रीटमेंट, फिर हो गया टीम वर्क और फिर हो गया ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग। अच्छा, दिल्ली सरकार से एक और पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। अभी इसने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए ऑपरेशन शील्ड की भी शुरुआत की है। वैसे ये दो अलग-अलग क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको एक साथ ही बता रहा हूँ ताकि हमारा टाइम बच जाए। अब यहाँ पे शील्ड का मतलब आपको जानना होगा। शील्ड की स्पेलिंग हो गई S H I E L D. हर लेटर का यहाँ पे मतलब है। जैसे कि एस मतलब हो गया सीलिंग ऑफ एरिया, यानी कि इलाके को सील करना। एच मतलब हो गया होम क्वारंटाइन, घर में क्वारंटाइन करना। आई मतलब हो गया आइसोलेशन ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट, यानी कि संपर्क में आए लोगों को आइसोलेट करना। ई मतलब हो गया एसेंशियल सर्विसेज इंश्योर्ड, यानी कि जरूरी सेवाएं सुनिश्चित करना। एल मतलब हो गया लोकल सैनिटाइजेशन, स्थानों को सैनिटाइज करना। और डी मतलब हो गया door to door survey, door to door survey करना। बाकी दिल्ली की बात करेंगे तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल है, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। और दिल्ली में आपका एक आनंद विहार रेलवे स्टेशन है जिसमें भारत की पहली स्क्वैट मशीन स्थापित की गई है। और याद रखना, भारत का पहला स्मोक टावर ये भी आपका दिल्ली में लगाया गया है ताकि ये अपने आसपास की हवा को शुद्ध कर सके। और दिल्ली में एक एयरपोर्ट भी है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और वो अभी सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने वाला पहला भारतीय एयरपोर्ट बन गया है। आप कुछ नाम चेंज की बात करेंगे तो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन कर दिया गया। उसी तरह से दिल्ली का जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है उसका नाम बदलकर अरुण जेटली जी के नाम पे कर दिया गया। वैसे अरुण जेटली जी के नाम पे फरीदाबाद में एक जो national institute of financial management है उसका नाम भी रखा गया है, तो कम से कम इतना याद रखें आप। फिर अभी किस राज्य की पुलिस ने होम क्वारंटाइन लोगों के लिए रक्षा सर्व नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को विकसित किया है, डेवलप किया है, तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ ने। तो गूगल की हेल्प से क्वारंटाइन किए गए लोगों को ट्रैक करने के लिए ये रक्षा सर्व नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप किया है छत्तीसगढ़ की पुलिस ने, ताकि घर पे जो लोगों को क्वारंटाइन किया गया है उन पे नज़र रखी जा सके कि कहीं वो बाहर तो नहीं जा रहे हैं। और किस तरह से काम करेगी ये, उन क्वारंटाइन किए गए लोगों को हर आधे आधे घंटे में अपनी सेल्फी खींच करके इस पे पोस्ट करनी है। छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल और गवर्नर है अनुसुईया उइके। याद रखना छत्तीसगढ़ में जो अंबिकापुर है वहाँ पे भारत का पहला गार्बेज कैफे खुला है। और उसी तरह से अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक कहाँ पे खुला है तो वो भोपाल में खुला है। फिर अभी एयरटेल पेमेंट बैंक ने किसके साथ मिलकर कोविड 19 बीमा पॉलिसी को लॉन्च किया है, तो आंसर होगा भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस। तो इसमें कोरोना उपचार के लिए क्वारंटाइन किए गए पॉलिसी धारकों को कवर किया जाएगा। अच्छा, भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस से याद रखना, अभी कुछ समय पहले इसने डीबीएस बैंक के साथ मिलकर भी कोविड 19 को कवर करने के लिए बीमा योजना को शुरू किया था। और आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे तो अभी इसने भारत पे के साथ दुकानदारों के लिए बीमा सुविधा शुरू की थी। देखो, एयरटेल पेमेंट बैंक की बात करेंगे तो याद रखना भारत का सबसे पहला पेमेंट बैंक यही था। 2017 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। एमडी सीईओ इसके हैं अनुब्रत विश्वास। भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे तो इसकी स्थापना 2008 में हुई थी।
मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके एमडी सीईओ हैं संजीव श्रीनिवासन। फिर अभी किस राज्य सरकार ने कोविड 19 मॉनिटरिंग सिस्टम एप्लीकेशन विकसित करने की योजना तैयार की है? तो आंसर होगा तेलंगाना सरकार ने। तो ये एप्लीकेशन में क्या होगा, जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और जो राज्य का स्वास्थ्य विभाग है, उनको मरीजों की पहचान करके और उनकी लाइव निगरानी करके और उन्हें ट्रैक करके, मतलब जो भी मॉनिटरिंग वगैरह करके रियल टाइम जो भी सिचुएशन होगी उसकी जानकारी पहुंचाई जाएगी इस एप्लीकेशन के माध्यम से। तभी इसका नाम है कोविड 19 मॉनिटरिंग सिस्टम एप्लीकेशन। फिर अभी national highways authority of India के द्वारा अब तक का सबसे लंबा राजमार्ग यानी कि हाईवेज निर्माण किस वित्त वर्ष में किया गया है? तो आंसर होगा 2019-20 में। तो अभी national highways authority of India ने ये घोषणा की है कि उसने वित्त वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 3979 किलोमीटर लंबे राजमार्गों का निर्माण पूरा कर लिया है और ये national highways authority of India के द्वारा किसी भी वित्त वर्ष में हासिल किया गया अब तक का सबसे बड़ा या अब तक का सबसे लंबा राजमार्ग निर्माण का लक्ष्य है। वैसे इसने जो लक्ष्य रखा था वो तो 4500 किलोमीटर का था, लेकिन बना कितना पाए? 3979 किलोमीटर, यानी कि इन्होंने अपने टारगेट का 88% पूरा कर लिया। National highways authority of India की बात करेंगे, इसकी स्थापना 1995 में हुई। इसके अध्यक्ष हैं सुखबीर सिंह संधू। और एक और संधू अभी न्यूज में थे, तरनजीत सिंह संधू, उनका नाम भी याद रखना, वो यूएसए में भारतीय राजदूत बने थे। फिर है अभी किस राज्य ने वॉक इन सैंपल कियोस्क स्थापित किया है? तो आंसर होगा केरल ने। अब ये क्या है? तो ये साउथ कोरिया का एक मॉडल है। बेसिकली होता क्या है इसमें, ये स्ट्रक्चर में अगर आप देखोगे तो आप पिक्चर में देखो, ये एक छोटा सा बूथ टाइप स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर स्वास्थ्यकर्मी होता है और बाहर के साइड में वो व्यक्ति होता है, वो रोगी होता है जो जांच कराने के लिए आया है। और बीच में ये दोनों सेपरेटेड रहते हैं ग्लास से, और दो आपको खड्डे दिखेंगे जहाँ पे ग्लव्स निकले हुए हैं, तो उसी में हाथ डाल के स्वास्थ्यकर्मी उनकी जांच वगैरह करता है, सैंपल वगैरह लेता है। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि अगर सामने कोविड नाइन्टीन का रोगी बैठा हुआ है तो उससे स्वास्थ्यकर्मी हमारा संक्रमित नहीं होगा। फिर है अभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने किसे राष्ट्रीय शैक्षणिक डिपॉजिटरी घोषित किया है? तो आंसर होगा डिजी लॉकर को। अब ये डिजी लॉकर क्या है? तो देखो सिंपल सा समझो, ये एक ऑनलाइन स्टोर है जहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को, डॉक्यूमेंट्स कुछ भी हो सकते हैं, आपका Aadhaar card, driving licence, marksheet वगैरह जो भी सर्टिफिकेट्स हैं उनको यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। इसको प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2015 में शुरू किया था डिजिटल इंडिया अभियान के तहत, और अभी इसको मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी घोषित कर दिया है। अब इससे होगा क्या? तो इससे जो नकली और फर्जी एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स बना लेते हैं ना लोग, तो वो चीज़ खत्म हो जाएगी। कैसे खत्म हो जाएगी? जैसे कि आप किसी भी स्कूल से या कॉलेज से पास होकर के निकलते हो तो वो कॉलेज या स्कूल क्या करेगा, बच्चों की जो मार्कशीट होती है, जो भी डिग्री वगैरह होती है, उसको इसी में स्टोर कर देंगे। फिर आप जैसे कहीं हायर पढ़ाई के लिए गए, एजुकेशन के लिए गए या नौकरी वगैरह के लिए गए, तो वो आपसे फिर डायरेक्ट सर्टिफिकेट वगैरह, डिग्री वगैरह नहीं मांगेंगे, वो यहीं से आपकी डिग्री वगैरह सर्टिफिकेट को एक्सेस कर लेंगे, तो फर्जीवाड़े का काम खत्म हो जाएगा, तो उससे ये बेनिफिट होगा। एम, हमारे एम एच आर डी मंत्री कौन है? Ministry of human resource development Ramesh Pokhriyal Nishank है। इनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूंसी है हरिद्वार। अच्छा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय से एक दो पॉइंट आपको मैं और बताता हूँ। वैसे डेली करंट अफेयर्स वाले लेक्चर में इसको अपन ने अलग अलग क्वेश्चन में करा था, लेकिन मैं आपको यहीं पे एक साथ बता रहा हूँ ताकि हमारा टाइम बच सके। तो अभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एक समाधान नाम से मेगा ऑनलाइन चैलेंज की शुरुआत की है। इसमें क्या होगा? इसमें जो रिसर्चर्स हो गए, जो एजुकेटर्स हो गए, जो स्टूडेंट्स, स्टार्टअप्स वगैरह हो गए, इनको नए प्रयोग करने के लिए, नई खोज करने के लिए प्रेरित किया जाएगा, ताकि उनकी नई खोज से कोरोना वायरस जैसी महामारी को या ऐसी ही कोई अगर अन्य आपदा आती है तो उसको जल्द से जल्द निपटारा कर सके, उसका सॉल्यूशन निकाल सके। इसके अलावा अभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने ही देश में ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान की शुरुआत की है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। फिर है अभी किस कंपनी के सीईओ ने कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए एक बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? तो आंसर होगा ट्विटर ने। तो अभी ट्विटर के जो सीईओ हैं जैक डॉर्सी, उन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए काम करने वाली संस्थाओं को एक बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। तो कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए ये अब तक की किसी भी निजी व्यक्ति के द्वारा दी जाने वाली सबसे बड़ी राशि है। मतलब जैसे देश, कोई भी देश हो गया या कोई भी संगठन हो गया, उन्होंने तो इतनी बड़ी राशि दे चुके हैं बिलियन में, लेकिन किसी भी एक पर्सनल व्यक्ति के रेस्पेक्ट में बात करेंगे तो ये सबसे बड़ी राशि है अभी तक किसी व्यक्ति के द्वारा दी गई। ट्विटर, इसकी स्थापना हुई थी 2006 में और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएस में। भारत में इसके एमडी सीईओ कौन है? मनीष माहेश्वरी है। फिर है वे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार वर्ष 2019 में अंतरराष्ट्रीय पेटेंट फाइलिंग में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा चाइना। और इसमें पिछले 40 वर्षों में पहली बार चाइना ने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। चाइना पहले नंबर पे है और दूसरे नंबर पे है यूएसए। अब इसका मतलब क्या हो गया, पेटेंट का मतलब क्या हो गया, सिंपल सा समझ लो। जैसे कोई एक इंडस्ट्री है, वो कोई एक नया प्रोडक्ट बनाती है और वो उसका पेटेंट करा लेती है, तो कोई दूसरी कंपनी फिर उन चीजों का इस्तेमाल करके वैसा प्रोडक्ट नहीं बना सकती है। इसका एक उदाहरण भी मैंने आप लोगों को दिया था, जैसे कि लेस के जो चिप्स आते हैं वो जिस आलू से बनते हैं उन आलूओं का पेटेंट है लेस के पास, मतलब उस तरह के आलू को कोई उगा नहीं सकता है। आपको एक केस याद होगा, गुजरात में चार किसानों ने इस तरह के आलू उगा लिए थे तो लेज ने उन पे केस कर दिया था। तो ये होता है पेटेंट। एक उदाहरण से मैंने आपको समझाया। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे तो स्थापना इसकी 14 जुलाई 1967 में हुई थी और हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष हैं इसके फ्रांसिस गरी।
फिर है हाल ही में जारी फोर्ब्स की 2020 के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में टॉप पर कौन रहे? सही उत्तर होगा जेफ बेजोस। तो अभी फोर्ब्स ने 2020 के सबसे अमीर व्यक्तियों की चौंतीसवीं सूची जारी की है और उसमें शीर्ष पे रहे अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस और ये लगातार तीसरी बार इस सूची में टॉप पे रहे हैं। पहले नंबर पे अमेजन के जेफ बेजोस, दूसरे नंबर पे माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स और तीसरे नंबर पे रहे एलवीएमएच के बर्नार्ड अर्नोल्ट। फिर है अभी हाल ही में विजडन जो कि एक मैगजीन है, उसने किसे विश्व में 2020 का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का खिताब दिया? तो आंसर होगा बेन स्टोक्स को, यानी कि leading cricketer in the world. तो देखो, अगर पुरुषों में बात करेंगे तो इंग्लैंड के ऑलराउंडर बेन स्टोक्स को विश्व में 2020 का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर यानी कि leading cricketer in the world का खिताब दिया गया। जबकि महिला खिलाड़ियों में बात करेंगे तो ऑस्ट्रेलिया की एलिसे पेरी को विश्व में लीडिंग क्रिकेटर का खिताब दिया गया। बाकी यहाँ पे विराट कोहली, आप जानते ही हो, बेन स्टोक्स से पहले भारतीय कप्तान विराट कोहली लगातार तीन बार इस अवार्ड को प्राप्त कर चुके हैं। फिर अभी लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा उड़ीसा। तो उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक जी, उन्होंने लॉकडाउन को 14 अप्रैल से बढ़ाकर 30 अप्रैल तक कर दिया है और इस तरह से लॉकडाउन की अवधि को 30 अप्रैल तक बढ़ाने वाला ये पहला राज्य बन गया है। तो ये आपको याद रखना है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, गणेशी लाल इसके गवर्नर हैं और भुवनेश्वर इसकी कैपिटल है। फिर अभी किस राज्य की सरकार ने कोविड केयर एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश ने। तो इस एप्लीकेशन को मुख्य रूप से क्वारंटाइन किए गए लोगों को या कोविड 19 रोगियों के लिए लॉन्च किया गया है। तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से उन्हें कई तरह की सुविधाएँ दी जाएगी, जैसे इस एप्लीकेशन की मदद से वो अपने स्वास्थ्य की जानकारी ले सकेंगे, कोरोना के लक्षणों को स्वयं से जाँच कर पाएँगे और इमरजेंसी कंडीशन में जो रोगी होंगे वो इस एप्लीकेशन से, वे इस एप्लीकेशन के माध्यम से मदद के लिए कॉल भी कर सकते हैं। तो इसको लॉन्च किया किसने? अरुणाचल प्रदेश ने। नाम याद रखना, कोविड केयर नाम है इसका। फिर है अपॉइंटमेंट वाला क्वेश्चन है कि अभी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के एमडीसीओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा पराग राज को। तो पराग राज ये भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के नए एमडीसीओ बन गए हैं। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की बात करेंगे तो इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और एमडीसीओ तो यही बन गए हैं। अच्छा देखो, आप में से काफी लोग कंफ्यूज थे कि 2008 इसका आंसर होगा, मतलब 2008 में स्थापना हुई थी, तो वो भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस हमने पढ़ा था, अभी हम लाइफ इंश्योरेंस पढ़ रहे हैं। क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ा करो, इसलिए आपको कहते हैं स्टार्टिंग में कि वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना, क्योंकि लास्ट में आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे या फिर आप लोगों को इसकी Quiz लगानी है। तो Quiz में आप आंसर तभी तो राइट कर पाओगे जब आप वीडियो को ध्यान से देखोगे। तो Quiz में जो भी हम क्वेश्चन देंगे वो तो एक ही वीडियो से आने वाले हैं, एग्जाम में तो कहीं से भी क्वेश्चन आएगा, तो वहां पे बिल्कुल आपको अलर्ट रहना होगा, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना होगा। तो अपने क्वेश्चन की पढ़ने की एक्यूरेसी को बढ़ाओ, एक्यूरेसी लेवल अपना हाई करो। अच्छा, बाकी जो यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं जैसे कि यूबी प्रवीण राव अभी नैस्कॉम के अध्यक्ष बने, संगीता रेड्डी फिक्की के अध्यक्ष हैं ये, और संजीव नौटियाल ये एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस के एमडी सीईओ पुनः नियुक्त किया गया, रीअपॉइंटमेंट हुआ था इनका। तो फिर है अभी एमएसएमई को ऋण मुहैया कराने के लिए किसने सेफ प्लस ऋण योजना शुरू की है? तो आंसर होगा सिडबी ने। सेफ प्लस मतलब क्या हो गया? देखो सेफ का मतलब होता है SIDBI, assistance to facilitate emergency. तो कोविड 19 से रिलेटेड अगर कोई मेडिकल इक्विपमेंट बना रहा है या कोई भी प्रोडक्ट बनाता है तो एमएसएमई उसे एक करोड़ रुपए तक की पूंजी देगी। एमएसएमई मतलब माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, जिसके मंत्री हैं नितिन गडकरी और इनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर। एमएसएमई डे याद रखना कब मनाते हैं तो 27 जून को मनाते हैं। सिडबी की बात कर लेते हैं तो small industrial development bank of India full form हो गई। लखनऊ में इसका हेडक्वार्टर है और इसके सीएमडी है मोहम्मद मुस्तफ़ा। आपको याद होगा अभी इसने कुछ समय पहले ही स्वावलंबन एक्सप्रेस ट्रेन भी शुरू की थी। फिर है 2021 में इंडोर हॉकी वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा बेल्जियम। तो 2021 में FIH indoor hockey world cup जो होंगे वो बेल्जियम में होंगे। ये इसका छठा संस्करण होगा। कब से कब तक होंगे? तीन से सात फरवरी तक ये होंगे। एफआईएच की बात करेंगे, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। देखो इससे तीन पॉइंट याद रखो। स्थापना 1924 में हुई थी, हेडक्वार्टर लाउसेन स्विट्जरलैंड में है और इसके प्रेसिडेंट है नरेंद्र बत्रा। और दिसंबर में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि FIH men's player of the year चुना गया था भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह को। वहीं FIH women's player of the year चुना गया था नीदरलैंड की महिला हॉकी टीम की कैप्टन ईवा डी गोदे को। तो ये दो नाम भी याद रखने हैं। बाकी बेल्जियम की बात है तो इसकी कैपिटल होती है ब्रुसेल, और ब्रुसेल से आपको काफ़ी चीज़ें याद हुई होंगी। यहाँ पे काफ़ी चीज़ों के हेडक्वार्टर हैं आपके, जैसे कि नाटो का हेडक्वार्टर है, वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन का है, यूरोपियन यूनियन का भी है और आपके वर्ल्ड स्टील ऑर्गेनाइजेशन का भी हेडक्वार्टर यहीं पर है। करेंसी इसकी यूरो है और इसकी प्रधानमंत्री का नाम भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी यहाँ की। क्या नाम है उनका? सोफी विल्म नाम है। अच्छा, एक प्रश्न बताऊंगा मैं आपको जो एक बार एग्जाम में पूछा गया था कि कॉकपिट, कॉकपिट ऑफ यूरोप के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो आंसर होगा बेल्जियम को। मतलब क्या हो गया इसका? मतलब यूरोप के युद्ध का मैदान किसको कहा जाता है? बेल्जियम को कहा जाता है। तो ये याद रखना, एग्जाम में पूछा गया ये प्रश्न था तो मैंने आपको बताया। फिर है अभी कोविड 19 महामारी के कारण आईएसएसएफ यानी कि international shooting sport federation world cup 2020 को रद्द कर दिया गया। इसका आयोजन कहाँ पे किया जाना था? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। अच्छा, आईएसएसएफ की बात करेंगे, हमने कहा इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, तो विश्व में जितने भी शूटिंग के इवेंट्स होते हैं, कंपटीशन होते हैं, उनको रेगुलेटरी बॉडी है ये, उनको रेगुलेट करने का काम करती है। स्थापना इसकी 1907 में हुई थी, हेडक्वार्टर म्यूनिख जर्मनी में है और इसके अध्यक्ष हैं व्लादिमीर लुसिन। अच्छा, रद्द करने से वैसे तो काफी सारे इवेंट्स हैं जो अभी रद्द हुए हैं, कुछ कुछ जो हमने लास्ट पढ़े वो मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। जैसे कि अभी फीफा अंडर 17 जो कि 2020 में होने थे वो भी रद्द हो गए।
वर्ल्ड गेम्स जो कि 2021 में होने थे वो भी पोस्टपोन्ड हो गए, वो 2022 में होंगे अब। टोक्यो ओलंपिक जो कि 2020 में होने थे वो भी पोस्टपोन्ड हो गए, वो भी 2021 में होंगे। तो ये कुछ पोस्टपोन्ड वाले हो गए। और जो कुछ आयोजित होंगे जैसे कि 2022 में महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ये होंगे आपके कहाँ पे, साउथ अफ्रीका में। 2022 में ही महिलाओं का हॉकी वर्ल्ड कप होगा, ये स्पेन और नीदरलैंड में होगा और पुरुषों का होगा भारत में। इसी तरह से 2022 में ही विंटर ओलंपिक गेम्स जो होंगे वो आपके बीजिंग चाइना में होंगे। और 2022 में ही जो आपका फीफा मेंस वर्ल्ड कप होगा वो आपके कतर में होगा। तो ये कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी याद रखना। फिर अभी किस राज्य की सरकार ने एस्मा लागू कर दिया है, तो आंसर होगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। अब एस्मा मतलब क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है इसेंशियल सर्विसेज एक्ट, यानी कि हिंदी में बोलेंगे तो अति आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून। तो अभी इसे लागू कर दिया है मध्य प्रदेश सरकार ने। अब ये होता क्या है, तो पहले आप इसे समझो। तो ये कानून दरअसल हड़ताल रोकने के लिए लगाया जाता है, क्योंकि हड़ताल के वक्त क्या होता है, सारे लोग काम बंद कर देते हैं, तो उससे जो आवश्यक सेवाएं होती हैं उन पे बुरा असर पड़ता है। तो ये जो कानून है ये आवश्यक सेवाओं को बनाए रखने के लिए लागू किया जाता है, ताकि कोई भी कर्मचारी हड़ताल पर नहीं जाए। अच्छा चलो ठीक है, ये हड़ताल पे लगाया जाता है, तो अभी तो वर्तमान में कोई हड़ताल नहीं हो रही है, तो फिर अभी इसको क्यों लगा दिया गया है? देखो हड़ताल नहीं हो रही है, लेकिन हालात जो है वो हड़ताल के जैसे हो रहे हैं। कोरोना वायरस हो रहा है, बहुत सारे श्रमिक हैं जो काम नहीं कर रहे हैं, वो अपने अपने घरों पे चले गए हैं कोरोना के कारण। तो काफ़ी सारे जो प्रोडक्ट्स हैं उनके उत्पादन में कमी आई है, तो उत्पादन में कमी आई है तो हालात तो वैसे ही हो गए ना हड़ताल वाले। हड़ताल वाले जगह पे क्या होता है, एक फैक्ट्री है वहाँ पे लोगों ने हड़ताल कर दी है, अब मार्केट में प्रोडक्ट नहीं बन रहा है, प्रोडक्ट की कमी आ गई, तो सिचुएशन वैसी आ गई, तो इसीलिए इसको लागू किया गया है। अच्छा देखो यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, अगर एग्जामिनर थोड़ा सा टिपिकल इसको करना चाहे तो, कि क्या सरकार के पास कोई ऐसा हथियार है या कानून है जिससे वो जब चाहे कर्मचारियों के आंदोलन को कुचल सके? तो आंसर होगा आपका एस्मा। और मैंने आपको बता दिया विशेष रूप से हड़तालों पर प्रतिबंध लगाने के लिए इसे लागू किया जाता है। केंद्र सरकार ने इसको 1968 में लागू किया था, पर राज्य सरकार इसे लागू करने के लिए स्वतंत्र है। फिर है अभी किसने नया वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की है, तो आंसर होगा गूगल ने। तो अभी गूगल ने कम दिखाई देने वाले जो उसके एंड्रॉयड यूजर हैं उनके लिए एक वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की है। तो वे इस नई कीपैड की हेल्प से बिना किसी एक्स्ट्रा हार्डवेयर के फोन पर टाइप कर पाएंगे। अच्छा एक प्रश्न मैंने आप लोगों से पूछा था, वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, चार को मनाते हैं। और मैंने आपको हमेशा जब भी ये बताया, एक पॉइंट और बताया, ब्रेल लिपि में कितने डॉट्स होते हैं, तो याद रखना छह डॉट्स होते हैं। गूगल की बात कर लेंगे, स्थापना 1998 में हुई थी, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है और इसके फाउंडर दो थे, लैरी पेज और सर्जे ब्रिन। इसके वर्तमान में सीईओ हैं सुंदर पिचाई और इसकी पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट और उसके भी सीईओ हैं सुंदर पिचाई।
फिर है the art of her deal the untold story of Melania Trump, ये जो बुक है ये किसने लिखी है? सही उत्तर होगा मेरी जॉर्डन ने। तो वॉशिंगटन पोस्ट के लिए पुलित्जर पुरस्कार जीता था इन्होंने, मेरी जॉर्डन ने, और ये एक अमेरिकन रिपोर्टर है और इन्होंने ही लिखा है इस बुक को जिसका नाम है the art of her deal the untold story of Melania Trump, और ये बुक डोनाल्ड ट्रंप की वाइफ मेलानिया ट्रंप के जीवन पर है। इसे 16 जून 2020 को रिलीज किया जाएगा। बाकी जो आप यहाँ पे नाम देख रहे हो ये नाम इंपॉर्टेंट है, जैसे कि पाउलो गियोर्डानो, और इन्होंने अभी कोरोना वायरस पर एक बुक लिखी थी जिसका नाम है हाउ कॉन्टेजन वर्क। बाकी माइकल ऑस्टरहोम और मार्क ऑलशेकर, इन दोनों ने मिलकर के कोरोना वायरस पे एक बुक लिखी थी जिसका नाम है डेडलिस्ट एनिमी और वॉर अगेंस्ट किलर जर्म्स, तो ये भी आप ध्यान रखना। फिर है अभी IFFCO Tokio general insurance company ने किसे अपना एमडी सीईओ नियुक्त किया है? तो आंसर होगा अनामिका रॉय राष्ट्रवर को। और इस तरह से ये भारत की बड़ी प्राइवेट सेक्टर्स की जनरल बीमा कंपनी की पहली महिला एमडी सीईओ बन गई है। ये जो इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस है, देखो इफ्को मतलब क्या होता है, Indian farmers fertilisers cooperative limited. तो ये इफ्को और टोक्यो मरीन ग्रुप का एक संयुक्त उद्यम है, जॉइंट वेंचर है। बाकी इसका जो हेडक्वार्टर है वो है आपका गुरुग्राम हरियाणा में। अच्छा, यहाँ पे ये जो नाम लिखे हुए हैं आप जानते हो इनको, परागराज अभी हमने पढ़ा था, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के एमडी सीईओ बने थे। प्रवीण राव या फिर यूबी प्रवीण राव बोल दो, नैस्कॉम के अध्यक्ष बने थे। और ए अजय कुमार की बात करेंगे तो युगांडा में भारतीय उच्चायुक्त बने थे ये। उच्चायुक्त मतलब होता है हाई कमिश्नर और राजदूत मतलब होता है एम्बेसडर। दोनों के बीच में अंतर मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। कुछ और नाम मैं आपको बताऊं, जैसे कि संजय कुमार पांडा टर्की में भारतीय राजदूत बने, जावेद अशरफ फ्रांस में भारतीय राजदूत बने, अमेरिका में भारतीय राजदूत कौन बने थे? तरनजीत सिंह संधू। श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त हाई कमिश्नर कौन बने थे? गोपाल बागले। और नेपाल में, नेपाल में भारतीय राजदूत ये बने थे विनय मोहन क्वात्रा। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। फिर है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने भारत में कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा यूनिसेफ के साथ। तो कोविड 19 से निपटने के लिए और भारत सरकार के प्रयासों में सहयोग करने के लिए इसने यूनिसेफ के साथ समझौता किया है। और इस समझौते का उद्देश्य है कोविड 19 महामारी के खिलाफ नागरिकों को जागरूक करना और उन्हें सशक्त बनाने के लिए जनसंचार अभियान शुरू करना। और इस अभियान का नाम है hashtag break the chain. Hindustan Unilever limited की बात करेंगे, हेडक्वार्टर मुंबई में है, इसके सीएमडी हैं संजीव मेहता। और यूनिसेफ की बात करेंगे तो इसकी पहले फुल फॉर्म जानो, United Nation International Children's Emergency Fund. Headquarter New York में है और इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हेनरीटा एच फोरे। अच्छा, इससे एक प्रश्न बनता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपसे पूछा जाएगा अगर किस जिले को 2019 का यूनिसेफ पुरस्कार मिला था तो आंसर क्या करोगे?
तेलंगाना का कामारेड्डी जिला। अच्छा, यूनिसेफ से एक और प्रश्न है जो मैं आपको यहीं पे बता रहा हूँ, अब ध्यान से सुनना। तो अभी ट्राइफेड ने T R I F A D TRIFED ने अभी यूनिसेफ के साथ मिलकर डिजिटल कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी लॉन्च की है। तो इस कार्यक्रम में सोशल डिस्टेंसिंग के महत्व पर बल दिया गया है। ट्राइफेड की फुल फॉर्म क्या हो गई? Tribal cooperative marketing development federation of India. इसकी स्थापना 1987 में हुई थी और हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। ट्राइफेड का काम क्या होता है? जो आदिवासी लोग होते हैं उनके द्वारा बनाए गए जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको बाजार में सही दामों पर बिकवाने की ये व्यवस्था करता है। फिर है अभी विश्व होम्योपैथी दिवस, वर्ल्ड होम्योपैथी डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 10 अप्रैल को। तो हर साल 10 अप्रैल को होम्योपैथी के जनक डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन की जयंती को चिन्हित करने के लिए और होम्योपैथी के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए इसे हर साल 10 अप्रैल को मनाया जाता है। थीम की बात करेंगे तो देखो इसकी दो थीम है। ग्लोबल लेवल पे इसकी जो थीम है वो है linking research with education and clinical practice advancing scientific collaboration. और भारत में जो इसकी थीम रही है वो है enhancing the scope of homeopathy in public health. अच्छा, हमारे आयुष मंत्री कौन है? श्रीपद येसो नायक हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है नॉर्थ गोवा। फिर है हाल ही में हुए एक सर्वे के अनुसार आईटी पेशेवरों यानी कि आईटी प्रोफेशनल्स के लिए कौन सा शहर काम करने के लिए सबसे पसंदीदा शहर रहा? तो आंसर होगा बेंगलुरु। तो अभी टाइम्स इंटरनेट टेकजीग ने ऑनलाइन सर्वे कराया और उसमें पाया कि ज़्यादातर आईटी प्रोफेशनल्स काम करने के लिए सबसे अच्छे शहर के रूप में बेंगलुरु को पसंद करते हैं। पहले नंबर पे बेंगलुरु, दूसरे नंबर पे हैदराबाद और तीसरे नंबर पे पुणे। फिर है डीजी धन डैशबोर्ड के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में डिजिटल लेन देन का सबसे लोकप्रिय साधन कौन सा रहा? तो आंसर होगा भीम यूपीआई। तो अभी इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किए गए डिजिधन डैशबोर्ड के अनुसार डिजिटल चैनलों के माध्यम से 2019-20 में 4116.74 करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है, जो पिछले वर्ष की तुलना में 31% ज़्यादा है। और इसमें यह भी बताया गया कि भीम यूपीआई भुगतान का सबसे लोकप्रिय साधन रहा है। पहले नंबर पे भीम यूपीआई, दूसरे पे प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट और तीसरे पे डेबिट कार्ड। फिर है अभी भारत सरकार ने आई गॉट नाम से एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। आपको यहाँ पे I got I G O T की फुल फॉर्म बतानी है। सही उत्तर होगा इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग। तो ये एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है और ये मुख्य रूप से जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके लिए लॉन्च किया गया है। फ्रंट लाइन वर्कर्स से क्या मतलब हो गया? कोविड नाइन्टीन रोगियों के डायरेक्ट संपर्क में जो रहते हैं, जैसे कि कोई डॉक्टर हो गए, नर्सेज हो गई, जो स्वास्थ्य कर्मी हो गया, कोई भी स्वच्छता कर, कार्यकर्ता हो गया, पुलिस वर्कर्स हो गए, तो इन सबको कहा जाता है फ्रंट लाइन वर्कर्स। और इन्हीं के लिए इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है ताकि उन लोगों को ट्रेनिंग दी जा सके, ताकि वो खुद को संक्रमित होने से बचा सके। और अभी भारत सरकार ने दो इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस और लॉन्च की थी, क्या क्या नाम है उनके? एक तो है आरोग्य सेतु और एक है कोरोना कवच, तो वो भी नाम याद रखना। तो हमारा प्रश्न है, हाल ही में जारी फीफा की नई रैंकिंग में भारतीय टीम किस स्थान पर है? तो सही उत्तर होगा 108वें स्थान पे। तो अभी फीफा ने जो नई रैंकिंग जारी की है उसमें भारतीय फुटबॉल टीम 108वें स्थान पर है। एक्चुअली December में लास्ट इसकी रैंकिंग आई थी तब भी हमारी टीम 108वें स्थान पर थी और अभी भी 108वें स्थान पर ही है। पहले स्थान पे कौन है? पहले स्थान पे हमेशा की तरह बेल्जियम बनी हुई है, सेकंड पे फ्रांस है और थर्ड पे है ब्राजील। तो आपको फर्स्ट याद रखना है और अपनी भारतीय टीम याद रखनी है 108वें स्थान पर है। फीफा की बात करेंगे तो इसकी स्थापना हुई थी 1904 में, हेडक्वार्टर इसका ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेंटिनो। और इसका मोटो क्या है? For the game for the world. अच्छा, फीफा से एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, अभी आपको याद होगा हमने पढ़ा भी था FIFA women's world cup under 17 जो इस साल भारत में होने थे, लेकिन अभी कोरोना वायरस के कारण ये कैंसिल हो गए। इसके अलावा आपको याद रखना है फीफा मेंस वर्ल्ड कप जो 2022 में होंगे, कहाँ पे होंगे? कतर में होंगे। और 2026 में तीन जगह होंगे, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में। फिर है हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस यानी कि नेशनल सेफ मदरहुड डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 11 अप्रैल को। अब 11 अप्रैल को क्यों मनाते हैं इसको? देखो 11 अप्रैल को कस्तूरबा गांधी जो कि महात्मा गांधी जी की वाइफ थी, उनकी जयंती के रूप में और गर्भवती महिलाओं की उचित देखभाल के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे 11 अप्रैल को मनाया जाता है। और याद रखना, भारत सामाजिक रूप से राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस घोषित करने वाला दुनिया का पहला देश है। फिर है अभी किस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म डीजी जेन को लॉन्च किया है? तो सही उत्तर होगा जन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। अब इसमें क्या होगा? तो इसमें जो ग्राहक हैं वो डिजिटल रूप से कहीं भी कहीं से भी सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं और इसमें ग्राहकों को मिनिमम बैलेंस रखने की भी जरूरत नहीं है और उनको सेविंग अकाउंट में जो इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा 4.5% का और फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो 7.5% तक का ब्याज उनको मिल सकता है। अच्छा, जन स्मॉल फाइनेंस बैंक से हमने एक न्यूज और पढ़ी थी कि इसने यूपीआई क्यूआर आधारित ऋण की किस्त भुगतान सुविधा शुरू की थी। मतलब जो लोन होते हैं उसकी पेमेंट आप क्यूआर कोड को स्कैन करके भेज सकते हो। जन स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करेंगे, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, एमडी सीईओ है अजय कंवल और इसकी टैगलाइन है वैल्यू फॉर मनी। फिर अभी केंद्र सरकार ने किस राज्य सरकार के साथ मिलकर Aarogya Setu interactive voice response system सेवा शुरू की है? तो आंसर होगा तमिलनाडु। तो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने तमिलनाडु सरकार और आईआईटी मद्रास के साथ मिलकर के आरोग्य सेतु आईवीआरएस नाम से एक सर्विस शुरू की है। आपको याद होगा इससे पहले भी हमारी केंद्र सरकार ने आरोग्य सेतु नाम से एक एप्लीकेशन लॉन्च की थी, लेकिन वो एप्लीकेशन चलेगी आपके स्मार्टफोन में। लेकिन जिन लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है, वो सिंपल बटन वाला फोन है, तो उनके लिए केंद्र सरकार ने ये सर्विस शुरू की है। तो उन्हें वॉइस कॉल के थ्रू कोविड नाइन्टीन संबंधित जानकारी दी जाएगी। अभी तो वैसे ये सर्विस तमिलनाडु में ही शुरू हुई है, बाकी जल्द ही सभी राज्यों में इसे स्टार्ट कर दिया जाएगा। क्या सर्विस का नाम है? आरोग्य सेतु आईवीआरएस। आईवीआरएस मतलब होता है इंटरैक्टिव वॉइस रेस्पॉन्स सिस्टम। फिर अभी हाल ही में आरबीआई के द्वारा शुरू किए गए ट्विटर अभियान में किस सेलिब्रिटी को शामिल किया गया है? तो आंसर होगा अमिताभ बच्चन को। तो अभी लॉकडाउन में डिजिटल बैंकिंग को बढ़ावा देने के लिए आरबीआई ने ट्विटर अभियान शुरू किया है और ग्राहकों को पेमेंट करने के लिए डिजिटल तरीके अपनाने के लिए कहा है और इस अभियान के प्रचार के लिए अमिताभ बच्चन को चुना गया है। अच्छा, अमिताभ बच्चन अभी आपने न्यूज में भी पढ़े होंगे, कुछ समय पहले हमने पढ़ा था, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर बने थे ये अमिताभ बच्चन और 2019 में इनको एक बहुत बड़ा अवार्ड मिला था, कौन सा? दादा साहब फाल्के अवार्ड। बाकी आरबीआई के बारे में आपको बता दूं, एक पॉइंट याद रखो, पहले इसकी स्थापना कब हुई थी, क्योंकि ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में आता है। 1 अप्रैल 1935 को मुंबई में हेडक्वार्टर है, गवर्नर हैं इसके शक्तिकांत दास, कौन से नंबर के हैं? 25वें नंबर के हैं और इन्हीं को अभी बैंकर मैगजीन ने central bank of the year 2020 के लिए चुना था। अच्छा याद रखना, देखो आरबीआई में एक गवर्नर होता है और चार उप गवर्नर डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, लेकिन अब चार डेप्यूटी गवर्नर नहीं है क्योंकि अभी एक ने इस्तीफा दे दिया मार्च में ही, उनका नाम है, उनका नाम क्या है? एन एस विश्वनाथन। अब इन्होंने तो इस्तीफा दे दिया, मैंने कहा अब तीन बचे और तीन कौन कौन है उनके नाम भी याद रखो आप। एक तो है बीपी कानूनगो, इनका नाम वैसे भी न्यूज में भी था क्योंकि इनका कार्यकाल खत्म हो चुका था, लेकिन अभी इनको एक साल का एक्सटेंशन मिल गया है। माइकल देवव्रत पात्रा दूसरे हैं, ये भी अभी नए बने थे कुछ समय पहले, और एक ऑलरेडी पहले से हैं, उनका नाम है महेश कुमार जैन। अच्छा, कुछ पॉलिसी रेट्स मैं आपको और बताऊंगा। देखो याद रखो, रेपो रेट चल रही है अभी 4.4%, रिवर्स रेपो रेट है 4%, कैश रिजर्व रेशो है 3% और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी और बैंक रेट ये कितनी है 4.65%। ये अभी चेंज हुई थी तो ये आपको याद रखना है। फिर अभी किस रेलवे जोन ने डॉक्टरों को कोरोना वायरस संक्रमण से बचाने के लिए मोबाइल डॉक्टर बूथ जिसका नाम है चरक उसको लॉन्च किया? तो आंसर होगा पश्चिम मध्य रेलवे ने। तो देखिए जब पेशेंट जाएगा डॉक्टर के पास चेक कराने के लिए तो उससे डॉक्टर भी इन्फेक्टेड यानी कि संक्रमित हो सकते हैं, तो उसी को रोकने के लिए मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में पश्चिम मध्य रेलवे की कोच रिहेबिलाइजेशन वर्कशॉप ने चरख नाम से एक मोबाइल डॉक्टर बूथ बनाया है। तो आप फोटो में देख सकते हैं, इसमें एक साइड तो होगा डॉक्टर और बाहर की साइड होगा पेशेंट, तो वो ग्लव्स के थ्रू इसको आराम से चेक करेगा और इससे संक्रमित होने का खतरा भी नहीं रहेगा। बाकी दक्षिण मध्य रेलवे की बात करेंगे तो अभी ये न्यूज में था क्योंकि इसने दूध, दुरंतो स्पेशल ट्रेन शुरू की थी अभी लॉकडाउन के समय। और अभी इसने ही डोर स्टेप बैंकिंग के लिए एसबीआई के साथ समझौता भी किया था। वैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अभी इसने सभी ग्राहकों के लिए डोर स्टेप बैंकिंग शुरू कर दी है, ये पॉइंट भी न्यूज में था अभी। उत्तर रेलवे की बात करेंगे तो ये भी अभी न्यूज में था। क्यों न्यूज में था? क्योंकि उत्तर रेलवे जोन ने पहले आदर्श हॉस्पिटल आइसोलेशन कोच का निर्माण पूरा कर लिया था। और पूर्वी तट रेलवे की बात करेंगे यानी कि ईस्ट कोस्ट रेलवे, तो इसने भुवनेश्वर में अपना पहला वेस्ट टू एनर्जी प्लांट खोला है। रेल मंत्री हमारे पीयूष गोयल है और पहले रेल मंत्री थे हमारे जॉन मथाई। और याद रखना सरकार ने 2024 तक का लक्ष्य रखा है रेलवे को 100% इलेक्ट्रिफिकेशन करने का। फिर है अभी किस राज्य की सरकार ने पढ़ाई तुहर द्वार यानी कि पढ़ाई आपके द्वार नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया है, तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने। तो अभी लॉकडाउन की वजह से सभी स्कूल बंद हैं और ऐसे में जो सारे बच्चे हैं उनकी पढ़ाई प्रभावित हो रही है, तो इसके लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम रखा है पढ़ाई तुहर द्वार यानी कि पढ़ाई आपके द्वार। तो इसमें बच्चों को e classroom, study material, video lessons, educational games जैसी फैसिलिटीज मिलेंगी। और इसमें केवल छत्तीसगढ़ के ही बच्चे नहीं बल्कि किसी भी राज्य के जहाँ पे हिंदी भाषा चलती है वो बच्चे भी जुड़ सकते हैं। और इसमें कक्षा एक से लेकर दसवीं तक के स्टूडेंट भाग ले सकते हैं। छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल और गवर्नर हैं अनुसुईया उइके। याद रखना छत्तीसगढ़ का जो अंबिकापुर है वो न्यूज में था क्योंकि भारत का पहला गार्बेज कैफे खुला है यहाँ पे। अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक कहाँ पे खुला है तो फिर आपका आंसर होगा भोपाल। अच्छा याद रखना अभी छत्तीसगढ़ पुलिस ने होम क्वारंटाइन लोगों के लिए एक रक्षा सर्व नाम से एप्लीकेशन लॉन्च की थी। फिर है मेमोरीज एंड मिस इन्फॉर्मेशन नाम का जो उपन्यास है, इसको लेखक दाना वचोन ने किसके साथ मिलकर लिखा है, तो सही उत्तर होगा जिम कैरी के साथ। ये कनाडाई अमेरिकी कॉमेडियन एक्टर हैं जिम कैरी और इन्होंने लेखक दाना वचोन के साथ मिलकर के ये नॉवेल लिखा है जिसका नाम है मेमोरीज एंड मिस इन्फॉर्मेशन। इसे इसी साल मई में पब्लिश कर दिया जाएगा। बाकी मैरी जॉर्डन की बात करेंगे तो अभी इन्होंने एक बुक लिखी है the art of her deal the untold story of Melania Trump. Melania Trump के ऊपर है ये बुक। उसके अलावा सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागवेकर ने, इन दोनों ने मिलकर के गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पारिकर के ऊपर एक बुक लिखी थी जिसका नाम है an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar. फिर अभी हाल ही में वाडा ने प्ले ट्रू डे ये कब मनाया, तो आंसर होगा 9 अप्रैल को। तो वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी और इसने 9 अप्रैल को प्ले ट्रू डे के रूप में मनाया। ये इसे 2014 से मनाता आ रहा है और इसे मनाने का उद्देश्य है खेल में इलीगल अवैध दवाओं के उपयोग के खिलाफ जागरूकता बढ़ाना। और इसकी थीम क्या रही, play safe on play true day 2020। देखो वाडा से एक पॉइंट आप याद रखना कि वाडा का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, मॉन्ट्रियल कनाडा में है।
और आपको याद भी होगा वाडा ने रशिया पे चार साल का प्रतिबंध भी लगा रखा है। अच्छा, ये तो वाडा हो गया, एक नाडा भी होता है जो नेशनल लेवल पे अपना काम करता है, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। तो इनका काम यही होता है कि ये चेक करना कि कोई भी जो स्पोर्ट्स पर्सन है वो जो प्रतिबंधित दवाएं हैं उनका तो सेवन नहीं कर रहा है, और ऐसा करता हुआ अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन पाया जाता है तो ये उस पर दंड लगाते हैं, यानी कि उसको बैन लगा देते हैं, उस पर प्रतिबंध लगा देते हैं, उसको सजा देते हैं इस तरह से। और नाडा ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया था किसको? सुनील शेट्टी को। अच्छा, 9 अप्रैल से याद रखना, अभी सीआरपीएफ के द्वारा शौर्य दिवस भी मनाया गया 9 अप्रैल को। एक्चुअली में 9 अप्रैल 1965 के दिन सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी ने पाकिस्तान के आक्रमण को विफल कर दिया था, इसीलिए मनाते हैं 9 अप्रैल को शौर्य दिवस। कौन मनाता है? सीआरपीएफ। सीआरपीएफ मतलब सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। अच्छा, सीआरपीएफ से याद रखना अभी इसके डायरेक्टर जनरल चेंज हो गए हैं। जनवरी तक थे आरआर भटनागर जो रिटायर्ड हो गए, फिर उसके बाद नए बन गए कौन? एपी माहेश्वरी। फिर है अभी एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी सीईओ के रूप में किसे पुनः नियुक्त रीअपॉइंट किया गया? तो आंसर होगा संजय अग्रवाल को। अच्छा, संजय अग्रवाल का नाम तो याद रखना ही है। इनके अलावा अभी राज विकास वर्मा को एक साल के लिए एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का पार्ट टाइम यानी कि अंशकालिक अध्यक्ष चेयरमैन बनाया गया है। देखो, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में आपको बता दूं कि 1996 में व्हीकल फाइनेंस कंपनी के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। फिर आरबीआई ने 2017 में इसे स्मॉल फाइनेंस बैंक का लाइसेंस दे दिया था। हेडक्वार्टर इसका जयपुर राजस्थान में है और इसकी टैगलाइन है चलो आगे बढ़े। बाकी ये जो दो नाम दिख रहे हैं जैसे कि यूबी प्रवीण राव, ये अभी नैसकॉम के अध्यक्ष बने थे, और अनामिका रॉय ये इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस की एमडी सीईओ बनी थी। फिर अभी किस आईआईटी ने कोविड 19 से किराने का सामान और मुद्रा नोटों यानी कि करेंसी नोटों को सैनिटाइज करने के लिए एक टेक्निक विकसित की है? तो आंसर होगा आईआईटी रोपड़ ने। तो देखो क्या होता है, आपके घर में जो किराने का सामान आ रहा है या बाहर से कोई करेंसी नोट आ रहा है या कुछ भी सामान बाहर से घर के अंदर आ रहा है तो उसे सैनिटाइज करने के लिए एक डिवाइस बनाई है आईआईटी रोपड़ ने, जो कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन टेक्निक पे काम करती है। तो कोई भी अगर बाहर से सामान आता है तो आपको उसे इस डिवाइस के अंदर रख देना है। ये डिवाइस आपके घर के दरवाजे के पास में लगेगी, फिर आधे घंटे बाद ये उसे क्या कर देगी, सैनिटाइज कर देगी, फिर आप उसे यूज कर सकते हो। अच्छा, आईआईटी रोपड़ ये कहाँ पर है? ये पंजाब में है। बाकी आईआईटी रुड़की की बात करेंगे तो आपको याद होगा अभी इसने प्राण वायु नाम से एक पोर्टेबल वेंटिलेटर भी बनाया था। उसके अलावा स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए फेस शील्ड भी बनाया था इसने। वैसे एक फुल फेस शील्ड डीआरडीओ ने भी विकसित किया है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और आईआईटीज की बात कर लें जो अभी न्यूज में रहे, जैसे कि आईआईटी गांधीनगर, इसने अभी लॉकडाउन के दौरान स्टूडेंट्स को रचनात्मक परियोजनाओं में व्यस्त रखने के लिए प्रोजेक्ट आइजैक लॉन्च किया था। आईआईटी बॉम्बे ने अभी क्वारंटाइन नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाया। आईआईटी मद्रास ने बात करेंगे तो याद रखना भारत की पहली हाइपरलूप पॉड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा आईआईटी मद्रास में। उसके अलावा अभी इसने अनियमित मानव रहित ड्रोन का मुकाबला करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित ड्रोन भी विकसित किया था।
फिर है अभी अंतरराष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस यानी कि international day of human space flight ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 12 अप्रैल को। अच्छा, इसे 12 अप्रैल को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 12 अप्रैल 1961 को यूएसएसआर, जिसे आज आप रशिया के नाम से जानते हो, तो उसके एक एस्ट्रोनॉट थे जिनका नाम था यूरी गागरिन, और उन्होंने पहली बार अंतरिक्ष में सफल उड़ान भरी थी, इसीलिए हम 12 अप्रैल को ये दिवस मनाते हैं। और इस तरह से याद रखना, वे अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति भी बन गए थे, यूरी गागरिन नाम है उनका। फिर है अभी डीआरडीओ ने फुल फेस शील्ड यानी कि पूरे चेहरे को ढकने के लिए होता है ये फुल फेस शील्ड, और इसे बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा विप्रो थ्री डी के साथ। अभी मैंने आपको पीछे ही बताया था कि डीआरडीओ ने भी इस तरह का एक चीज बनाया है, तो वो यही प्रश्न है। तो बेसिकली ये डॉक्टर्स या उन सभी स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए यूजफुल होगा जो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित रोगियों का इलाज कर रहे हैं, ताकि वो खुद संक्रमित न हो जाए उनका इलाज करते करते, इसीलिए बनाया गया है। और वैसे अभी डीआरडीओ इसके अलावा जैसे कि फुल बॉडी डिसइंफेक्शन चैम्बर भी इसने बनाया था, ये वेंटिलेटर बना रहा है, सैनिटाइजर बना रहा है, काफी चीजें ये बना रहा है। डीआरडीओ से याद रखना इसकी फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation. इसकी स्थापना कब हुई थी? याद रखो जब नासा की स्थापना हुई थी, और नासा की कब हुई थी? 1958 में हुई थी। तो एक पॉइंट से आप दोनों चीजें याद कर पाओगे। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, इसके हेड है जी सतीश रेड्डी, जिनको 2019 में मिसाइल सिस्टम अवार्ड भी मिला था। और इसका मोटो क्या है? Strength origin is in science. वैसे डीआरडीओ दिवस अपन मनाते हैं कब? 1 जनवरी को, क्योंकि 1 जनवरी 1958 को ही एक्चुअली में इसकी स्थापना हुई थी। अच्छा, अभी याद रखना डीआरडीओ ने एक और चीज बनाई थी, जेव सूट, बायो सूट भी डेवलप किया था इसने मेडिकल स्टाफ के लिए ही। फिर है हाल ही में जारी कोबे ब्रायंट की पुस्तक the Vizenard series season one, इसके सह लेखक कौन है? तो आंसर होगा वेस्ले किंग। तो कोबे ब्रायंट, ये नाम आपने जरूर सुना होगा, ये यूएसए के बास्केटबॉल प्लेयर थे, लेकिन अभी जनवरी में इनका निधन हो गया हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट में। तो इन्होंने लेखक वेस्ले किंग के साथ मिलकर लिखी थी ये बुक, जिसे अभी उनके निधन के बाद रिलीज किया गया। अच्छा, वैसे कोबे ब्रायंट ने इससे पहले 2018 में भी एक बुक लिखी थी, the Mamba mentality how I play, जो एक बेस्ट सेलर किताब रही थी। बाकी मैरी जॉर्डन मैं आपको बता ही चुका हूँ, the art of her deal, the untold story of Melania Trump नाम की बुक लिखी थी। बाकी पाओलो गियोर्डानो की बात करेंगे तो कोरोना वायरस के ऊपर एक बुक लिखी थी इन्होंने, हाउ कॉन्टेजन वर्क। और Tahira Kashyap the twelve commandments of being a women नाम की बुक लिखी थी। अच्छा, कोबे ब्रायंट से रिलेटेड एक क्वेश्चन हमने पीछे भी पढ़ा था कि Naismith memorial basketball hall of fame के सदस्य के रूप में इनको चुना गया, तो ये पॉइंट भी याद रखना। फिर अभी किसे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया गया है? तो आंसर होगा रघुराम राजन को। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टालिना जॉर्जिवा, उन्होंने आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को अपनी बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया है। तो ये समूह क्या काम करेगा? तो दुनिया भर की घटनाओं और नीतिगत मुद्दों के बारे में आईएमएफ को अपनी राय देगा और कोरोना वायरस जैसी चुनौतियों से निपटने के लिए सुझाव भी देगा। तो रघुराम राजन के साथ साथ ग्यारह अन्य लोगों को भी इस समूह का सदस्य बनाया गया है। अच्छा, मैंने आपसे कहा कि ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे, कौन से नंबर के थे? ये तेईसवें नंबर के थे और वर्तमान में जो शक्तिकांत दास हैं वो पच्चीसवें नंबर के हैं। आईएमएफ की बात अगर करेंगे तो स्थापना इसकी 1945 में हुई, वॉशिंगटन डीसी में है हेडक्वार्टर, एमडी तो यही है क्रिस्टालिना जॉर्जिवा। अच्छा, आईएमएफ से भी एक पॉइंट हमने पढ़ा था कि दुनिया के अलग अलग देशों ने जो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जो नीतियां बनाई हैं उनको ट्रैक करने के लिए इसने एक पॉलिसी ट्रैकर लॉन्च किया था। बाकी ये नाम भी हमने पढ़े हुए हैं सारे, जैसे कि उर्सुला वॉन डेर लेन, ये जर्मनी से हैं और यूरोपियन आयोग के अध्यक्ष हैं ये। डेविड सासोली ये इटली से हैं और यूरोपियन संसद के अध्यक्ष हैं ये। और क्रिस्टीन लेगार्डे की बात करेंगे तो यूरोपियन सेंट्रल बैंक की हेड है ये। इससे पहले ये आईएमएफ की प्रमुख हुआ करती थी। फिर है हाल ही में जारी फोर्ब्स की सबसे अमीर स्पोर्ट्स टीम मालिकों की सूची में टॉप पर कौन रहे? तो सही उत्तर होगा स्टीव बॉलमर। तो अभी फोर्ब्स ने दुनिया के सबसे अमीर स्पोर्ट्स टीम मालिकों की लिस्ट जारी की है, जिसमें पिछले साल जो टॉप पे रहे थे मुकेश अंबानी, इस बार वो दूसरे स्थान पे आ गए हैं और पिछले साल जो दूसरे स्थान पर थे वो इस बार पहले स्थान पे आ गए हैं। यानी कि मैं बात कर रहा हूँ स्टीव बॉलमर की, ये माइक्रोसॉफ्ट की सीईओ रह चुके हैं और इस बार ये इसमें टॉप पर है और मुकेश अंबानी दूसरे स्थान पे आ गए हैं। मुकेश अंबानी की एक क्रिकेट टीम है जिसका नाम है मुंबई इंडियंस, जबकि स्टीव बॉलकर की एक बास्केटबॉल टीम है जिसका नाम है लॉस एंजलिस क्लिपर्स। अच्छा, अभी हमने पढ़ा भी था कि फोर्ब्स ने 2020 के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची भी जारी की थी, तो उसमें टॉप पर बने हुए हैं लगातार तीन साल से अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस। फिर है अभी सैनिटाइजिंग टनल स्थापित करने वाला भारतीय रेलवे का पहला स्टेशन कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा अहमदाबाद रेलवे स्टेशन। तो पश्चिम रेलवे के अंतर्गत आता है ये गुजरात के कालूपुर का अहमदाबाद रेलवे स्टेशन। और अभी सैनिटाइजिंग टनल, या इसे पूरा नाम दें या इंग्लिश में बोलेंगे तो walk through mass sanitising tunnel, ये स्थापित करने वाला पहला भारतीय रेलवे स्टेशन बन गया ये। मतलब क्या हो गया इसका? मतलब आप फोटो में देखिए तो ये जो आपको टनल टाइप स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसमें से कोई भी अगर रेलवे कर्मचारी या कोई भी पैसेंजर हो गया वो इसमें से निकलता है तो इसके अंदर क्या होगा, सैनिटाइजर भाप के रूप में निकलेगा, तो इसमें से निकलने वाले को वो सैनिटाइज कर देगा। तो इतनी सी बात। बाकी आनंद विहार रेलवे स्टेशन की बात करेंगे तो याद रखना भारत की पहली स्क्वाट मशीन यहाँ पे लगाई गई थी। स्क्वाट मशीन में आपको समझा चुका हूँ, अगर आप इसके सामने जाकर के 180 सेकंड में 30 दंड बैठक लगाते हैं तो आपको प्लेटफॉर्म टिकट मुफ्त में दिया जाएगा। आसनसोल रेलवे स्टेशन ये पश्चिम बंगाल में है और यहाँ पे अभी रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स गाड़ी की शुरुआत की गई थी। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन की बात करेंगे तो याद रखना मेघदूत एटीएम वाटर जनरेटर लगाया गया था, जो एटमॉस्फेयर से वेपर से पानी बना देगा, इस तरह की चीज़ है ये। हमारे रेलवे मंत्री हैं कौन? पीयूष गोयल, और पहले रेलवे मंत्री मैंने आपको बताया था जॉन मथाई है। इसके अलावा एक और पॉइंट याद रखो, रेलवे बोर्ड के फिर अभी किस राज्य सरकार ने अन्नपूर्णा पोर्टल और आपूर्ति मित्र पोर्टल लॉन्च किया है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने। तो अभी उत्तर प्रदेश की सरकार ने जनता की सुविधा और लाभ के लिए इन दो पोर्टल को लॉन्च किया है। एक तो अन्नपूर्णा पोर्टल है, तो इसमें क्या होगा? तो ये खाद्य उत्पादों और पैकेटों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए आम जनता की सहायता करेगा। जबकि जो आपूर्ति मित्र पोर्टल है ये आवश्यक खाद्य सामग्रियों की फ्री होम डिलीवरी करने के लिए है। वैसे उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो कैपिटल आप जानते ही हो लखनऊ है, जो कि खुद गोमती नदी के किनारे स्थित है। जो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी, उनका निर्वाचन क्षेत्र भी लखनऊ ही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। कुछ पॉइंट्स आपको बता दूं यहाँ से, वो आप याद रखें, जैसे कि देश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बनेगी उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। देश की पहली नेशनल पुलिस यूनिवर्सिटी बनेगी आपके ग्रेटर नोएडा में। देश का पहला हाथी अस्पताल आपके मथुरा में है और देश का पहला हाथी जल चिकित्सालय भी आपका मथुरा में है। इसके अलावा देश का पहला जानवरों का जो वॉर मेमोरियल युद्ध स्मारक है वो भी उत्तर प्रदेश में बनेगा, उत्तर प्रदेश के मेरठ में बनेगा। अभी आपको याद होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए टीम इलेवन नाम से अंतर विभागीय समितियों का भी गठन किया था और नीति आयोग ने जो महत्वाकांक्षी जिलों की लिस्ट जारी की थी उसमें टॉप पे रहा था उत्तर प्रदेश का चंदौली जिला। तो कम से कम इतने पॉइंट्स आप याद रखो। फिर अभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने किस नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो आंसर होगा युक्ति। अब युक्ति की फुल फॉर्म भी होती है young India combating Covid with knowledge technology and innovation. तो इस नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो इस समय कोविड 19 के खिलाफ जो भी इनिशिएटिव मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किए जा रहे हैं उन्हें इस पोर्टल के थ्रू मॉनिटर किया जा सकेगा कि भैया सब कुछ सही चल रहा है या नहीं चल रहा है। अच्छा, वैसे अभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय से कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़े थे, मैं आपको रिवाइज कराता हूँ वन बाय वन। जैसे कि अभी इसने ऑनलाइन जो स्टोर है डीजी लॉकर, उसको राष्ट्रीय शैक्षणिक डिपॉजिटरी घोषित किया था। इसके अलावा कोविड 19 से निपटने के लिए एक मेगा ऑनलाइन चैलेंज जिसका नाम क्या है, समाधान, उसको लॉन्च किया था। और अभी देश में ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए भारत पढ़े ऑनलाइन सिस्टम भी शुरू किया था। अच्छा बता दो फिर हमारे एमएचआरडी मंत्री कौन है? तो वो है रमेश पोखरियाल निशंक, जिनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है हरिद्वार। फिर अभी किस राज्य सरकार ने जरूरतमंदों की मदद के लिए फूड बैंक पहल शुरू की है? तो सही उत्तर होगा मणिपुर सरकार ने। तो मणिपुर सरकार ने कोविड 19 महामारी के खतरे को देखते हुए फूड बैंक नाम से एक नई पहल शुरू की है और ये पहल गरीबों और जरूरतमंदों को मुफ्त भोजन जैसी तत्काल सहायता देने के लिए शुरू की गई है। तो जिन्हें लॉकडाउन के कारण जरूरी वस्तुओं की कमी का सामना करना पड़ रहा है उनके लिए है ये इनिशिएटिव। मणिपुर की बात करेंगे, कैपिटल इम्फाल है, मुख्यमंत्री है एन बीरेन सिंह और गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला। अच्छा, मणिपुर से एक प्रश्न काफी बार एग्जाम में रिपीट होता है। यहाँ पे एक नेशनल पार्क है और एक झील भी है, उन दोनों से ही प्रश्न बनते हैं। यहाँ पे जो झील है उसका नाम है लोकटक झील, इसी को फ्लोटिंग लेक भी कहते हैं।
जिसपे दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है जिसका नाम है काबुल लामजाओ नेशनल पार्क। तो ये आपको याद रखना है, ये प्रश्न एग्जाम में आता ही आता है। इसके अलावा मणिपुर के फेयेंग गांव को भी दिया गया था भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव। फिर है अभी कर्नाटक बैंक ने किसे एमडी सीईओ के रूप में पुनः नियुक्त रीअपॉइंट कर दिया है, तो आंसर होगा महाबलेश्वर एमएस को। तो ये नाम आपको याद रखना है। बाकी जो ये नाम लिख रहे हैं ये हम पढ़ चुके हैं, जैसे कि संजय अग्रवाल के बारे में अभी एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी सीईओ के रूप में इन्हें भी पुनः नियुक्त किया गया था। पराग राज अभी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के एमडी सीईओ बने ये। समीर अग्रवाल ये वॉलमार्ट इंडिया के सीईओ बने थे। बाकी कर्नाटक बैंक की बात करेंगे तो स्थापना 1924 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसकी मैंगलोर कर्नाटक में है। एमडी सीईओ तो यही बन गए महाबलेश्वर एमएस। और इसकी टैगलाइन भी याद रखो क्योंकि टैगलाइन भी पूछी जाती है एग्जाम्स में, खास तौर पे बैंक वाले एग्जाम्स में, your family bank across India. फिर आपसे पूछा जा रहा है अभी पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने किस भारतीय वित्तीय संस्थान में 1.01% की हिस्सेदारी खरीद ली है, तो आंसर होगा एचडीएफसी फाइनेंस में। अच्छा, जैसे भारत का जो सेंट्रल बैंक है वो कौन सा है, आरबीआई है, उसी तरह से चाइना का जो सेंट्रल बैंक है वो है पीपल्स बैंक ऑफ चाइना, और उसने अभी तक टोटल एचडीएफसी फाइनेंस में 1.01% की हिस्सेदारी खरीद ली है। और इसी तरह से आपको याद आया होगा, हमने पढ़ा भी था कि इंश्योरेंस ऑस्ट्रेलिया ग्रुप ने एसबीआई जनरल इंश्योरेंस में अपनी पूरी 26% की जो हिस्सेदारी थी उसको बेचने का निर्णय लिया है। फिर है अभी कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण रॉजर्स कप महिला टूर्नामेंट कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया, तो आंसर होगा 2021 तक के लिए। तो अभी रॉजर्स कप का जो महिला टूर्नामेंट है उसको 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। वैसे ये टूर्नामेंट इसी साल आ, कनाडा के मॉन्ट्रियल में होने वाला था 7 से 16 अगस्त तक, लेकिन अभी कोरोना वायरस के कारण इसे स्थगित कर दिया गया। अच्छा, ये तो बात हो गई महिला टूर्नामेंट की। अगर पुरुष टूर्नामेंट की बात करेंगे तो वो भी इस साल टोरंटो में होने वाला है 8 से 16 अगस्त तक, पर अभी तक उसके बारे में कोई न्यूज नहीं है कि उसे भी स्थगित किया गया है। अच्छा, वैसे तो काफी सारे इवेंट्स हैं जिनको स्थगित कैंसिल कर दिया गया है। कुछ जो मेरे को याद आ रहे हैं मैं आपको बताता जाता हूँ, जैसे कि 2021 में वर्ल्ड गेम्स जो आपके कहाँ पे होने थे, बर्मिंघम में होने थे, बर्मिंघम यूएसए वाला, लेकिन उसे अब कैंसिल कर दिया, अब वो 2022 में होगा। उसी तरह से हमने पढ़ा भी था पीछे ही कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप ये इसी साल भारत में होने वाला था, लेकिन इसे भी स्थगित कर दिया गया कोरोना वायरस के कारण। और कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट 2021 तक उसे भी स्थगित कर दिया गया। और यूरोपियन 2020 फुटबॉल टूर्नामेंट जिसे आप यूरो कप बोलते हो उसे भी 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे चर्चित टोक्यो ओलंपिक 2020 इसे भी स्थगित कर दिया गया 2021 के लिए। और यूनाइटेड नेशन का जो कॉप 26 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन है उसे भी 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताए, इन्हें आप ध्यान रखना। फिर है अभी किस राज्य की सरकार के द्वारा कोविड 19 के मरीजों के लिए प्लाज्मा थ्योरी के परीक्षण की शुरुआत की जाएगी, तो आंसर होगा केरल सरकार के द्वारा। तो अभी सीएसआईआर ने कहा है, अच्छा सीएसआईआर मतलब काउंसिल of scientific and industrial research. तो इसने क्या कहा है? इसने कहा है कि कोरोना के गंभीर मरीजों का इलाज कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा थ्योरी से किया जाएगा। अब इसमें क्या होता है, तो सिंपल सा आपको समझा रहा हूँ, सिंपल सा समझो। मान लो कोई कोरोना से संक्रमित व्यक्ति है और वो ठीक हो जाता है, तो ठीक हो गया ना वो, तो फिर उसका क्या करेंगे, उसका हम खून से एंटीबॉडी निकालेंगे और फिर उस एंटीबॉडी को अगर कोई दूसरा कोविड नाइन्टीन का गंभीर मरीज है तो फिर उसका उस एंटीबॉडी से इलाज किया जाएगा। तो इसी थेरेपी को कहते हैं कॉन्वोलेसेंट प्लाज्मा थ्योरी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये थेरेपी शुरू करने वाला केरल देश का पहला राज्य बनेगा। अब केरल बनेगा तो केरल की कैपिटल याद होनी चाहिए, क्या है? तिरुवनंतपुरम। मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। केरल को गार्डन ऑफ स्पाइस यानी कि मसालों का बाग भी कहते हैं। याद रखना, देश की पहली एलएनजी बस सेवा आपकी केरल की कोच्चि में ही शुरू हुई है। एलएनजी मतलब होता है लिक्विफाइड कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। और याद रखना, अभी केरल के मुख्यमंत्री ने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धावू नाम से एप्लीकेशन भी लॉन्च की थी। और भारत की पहली सुपर फैब लैब ये भी केरल में ही स्थापित की गई है। अच्छा, अभी कोरोना से लड़ने के लिए ब्रेक द चेन अभियान भी केरल ने शुरू किया था। और केरल सरकार ने डिजिटल साक्षरता अभियान मैं भी डिजिटल हूँ इसको भी शुरू किया था। अच्छा, केरल में एक बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है जो कि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, सबरीमाला मंदिर। ये आपके केरल में ही है और ये भी न्यूज़ में भी था क्योंकि इसके जो गहने हैं उनकी सूची बनाने के लिए, उनका मूल्यांकन करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने सी एन रामचंद्रन को नियुक्त किया था। अच्छा, एक प्रश्न है मेरा आप लोगों से, देखो एग्जाम में दो इंपॉर्टेंट मंदिर काफी पूछे जाते हैं, एक तो सबरीमाला मंदिर और एक मीनाक्षी मंदिर। और भी मंदिर पूछे जाते हैं लेकिन ये टॉप मोस्ट है, मीनाक्षी मंदिर और सबरीमाला। सबरीमाला तो मैंने आपको बता दिया, आप मुझे बताओ मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में है। देखते हैं किस किस को आंसर पता है। फिर अभी किस राज्य के एक किसान वैज्ञानिक ने बायोफोर्टिफाइड गाजर विकसित की है? तो आंसर होगा गुजरात। तो गुजरात के जूनागढ़ जिले के एक किसान वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है वल्लभ भाई वस्तरम भाई मखानिया। तो अभी इन्होंने ही गाजर की एक जैव सशक्त किस्म यानी कि बायोफोर्टिफाइड किस्म विकसित की है जिसे मधुबन गाजर भी कहा जाता है, जो बीटा कैरोटीन और आयरन से भरपूर है। और आपको बता दूं, ये जो किसान है वल्लभ भाई वस्तरम भाई, इन्हें कृषि के क्षेत्र में 2019 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। अच्छा, बायोफोर्टिफाइड से आपको कुछ याद आना चाहिए। अभी न्यूज में एक प्रश्न आया था कि एम ए सी एस ये किस फसल की बायोफोर्टिफाइड हाई प्रोटीन किस्म है? तो फिर आपका आंसर होना चाहिए गेहूं। तो गाइज ये लीजिए, हमारा ये वाला पार्ट भी खत्म हो चुका है। और गाइज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, कहना चाहूंगा प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करा करें, क्योंकि इतना टाइम हो गया, मुझे इतना टाइम हो गया कहते कहते, लेकिन अभी भी व्यूज नहीं आ रहे हैं। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अभी भी इसे शेयर नहीं करते हैं, कुछ करते हैं लेकिन बहुत सारे नहीं करते हैं, क्योंकि आप सभी का सपोर्ट नहीं मिलेगा तो हम इसे कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। बहुत मेहनत लगती है इनको बनाने में। तो प्लीज़ अगर आप लोग चाहते हैं अगर आप लोगों को इससे हेल्प मिलती है और आप लोग चाहते हैं कि ये कंटिन्यू रहे तो प्लीज़ इसे आप शेयर भी करें। अगर आप लोगों को इससे हेल्प मिलती है तो थोड़ी सी आप हेल्प मेरी भी करें इसको शेयर करके। अभी इन वीडियो को देख लिया तो इसकी प्रैक्टिस ज़रूर लगा लेना ताकि ये सारे क्वेश्चन आपको याद हो जाए, क्योंकि आपके याद होने के लिए ये सब कुछ करा जा रहा है। Thank you guys.